दोस्तों ये एक ऐसी वीडियो है जिसको देखने के बाद में मेरी आंखों में आंसू आ गए। अभी सुनाऊंगा यहाँ पर ये जो आंटी जी हैं क्या बोल रही हैं, और यहाँ पर इनका बेटा जो है वो इनको वृद्धाश्रम में लेकर जाता है। यहाँ पर जो बाबा जी हैं वो पूछते हैं कि आप अपनी माँ को वृद्धाश्रम में क्यों छोड़ने आ रहे हैं? तो बेटा कहता है कि मेरी माँ और मेरी जो वाइफ है वो लड़ते हैं आपस में, मेरी वाइफ की तबीयत ख़राब है इसलिए मैं माँ को वृद्धाश्रम में छोड़ने आया हूँ। माँ से पूछा जाता है कि बेटे के बारे में कि ये आपको वृद्धाश्रम में छोड़ रहे हैं आखिर क्यों? तो ये कह रहे हैं कि अपना ही पेट पाल ले वो ही बहुत बड़ी बात है। तो मतलब यार आंखों में ना आंसू आ गए, मतलब एक तरीके से ना मैं इमोशनल हो गया जब मैंने मतलब इनकी आंटी जी की बात सुनी। और क्या बेटा रह गया यार, पैदा किया नौ महीने उसको पाला, इस दुनिया में मतलब पैदा किया उसको, उसके बाद में ये कंडीशन देखने को मिले। सुनना आप लोग ये वीडियो एक बार, मतलब आप लोगों को पता चलेगा कि बेसिकली क्या ही बोले यार, मतलब रो रही है लिटरली, और बेटा जो है वो वृद्धाश्रम में छोड़ने आया माँ को। क्या पैदा कर ले यार ऐसे बच्चों को, इससे अच्छा तो बच्चे ही ना हो, वो ज़्यादा अच्छे माँ बाप है मेरे हिसाब से तो।
बेटा आपको यहाँ छोड़ने आया है आश्रम ऐसा क्यों? वृद्धाश्रम में बेटा छोड़ने आया है क्यों? बेटे को तो सेवा करनी चाहिए ना अपनी माँ की।
क्या सेवा करेंगे मेरी ये? ये क्या सेवा करेंगे? ये इन्हीं इन्हीं का पेट भर दो, अपनी रोटी अपने पेट भर लो, मेरा मेरा पेट क्या भरेंगे ये?
बात कराइए मुझसे। क्या नाम है आपका?
अनिल।
अनिल।
हाँ जी।
तो आप अपनी, ये माँ आपकी हैं, तो आप अपनी माँ को वृद्धाश्रम छोड़ने आए हैं क्यों?
हाँ जी। हाँ जी, मेरी पत्नी की तबीयत सही नहीं है डेढ़ साल से।
तो पत्नी की तबीयत सही नहीं है तो माँ की तबीयत कौन सी अच्छी है? देख लो।
दिमागी, उसकी दिमागी हालत सही नहीं है, आपस में रोज झगड़ा होता है।
तो आप अपनी पत्नी को लेके आते हैं ना वृद्धाश्रम, उसकी दिमागी हालत नहीं अच्छी तो उसको रखते हैं हम वृद्धाश्रम में, अपनी माँ को क्यों लेके आ गए?
आई भी है, आई भी हूँ अभी।
तो क्या आप अपनी वृद्ध माँ को वृद्धाश्रम में रख के जा रहे हैं तो क्या ये सही है? आपके बच्चे क्या सीखेंगे इससे? अपने आपको अपनी गोद में लिटा करके अपना आंचल का दूध पिलाया है, जिसने आपकी तेल मालिश की है, उंगली पकड़कर आप सबसे पहले अपनी माँ की ही चले होंगे। और आज आप इतने भी कमजोर नहीं हैं कि आप अपनी पत्नी और अपनी माँ का ख्याल ना रख।
How's the जोश? How's the जोश? जोश तो हाई होगा ना, मॉर्निंग में उठ के जोश हाई रहना चाहिए, जोश हाई रहेगा तभी शानदार तरीके से दिन को एंजॉय कर पाओगे। पर फिर भी आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो के बारे में मैं थोड़ी सी बात और करना चाहूँगा, क्योंकि मेरा ना वो नहीं कहते कि मेरे दिल में कुछ बातें हैं तो मुझे लग रहा है कि वो मुझे बोल देनी चाहिए। खासकर अगर मैं बात करूं, जो बच्चे अपने माँ बाप की रेस्पेक्ट नहीं कर पाते हैं, जो बच्चे अपने माँ बाप के लिए इस तरीके का रिएक्शन देते हैं, उनको वृद्धाश्रम छोड़ पाते हैं, वो इंसान का करेक्टर दिखा देगा कि वो अगर लड़की सोच रही है कि वो आगे चलकर तुम्हारे भी साथ में रहेगा या फिर वो तुमको सपोर्ट करेगा, तो जब मौका मिलेगा तुमको भी छोड़कर भाग सकता है वो इंसान एक मिनट में। मतलब जिस इंसान को उस इंसान की कदर नहीं है जिसने उसको अपने पेट में रखा, वो और किस इंसान की कदर करेगा। और रियलिटी में लड़कियों के लिए तो यहाँ पर एक इंडिकेशन भी है, अगर वो चाहती हैं किसी इंसान को चेक करना कि ये लाइफ पार्टनर बनने लायक है, हालांकि मैं कोई इंडिकेटर नहीं दे रहा हूँ यहाँ पर कि मतलब कि बिल्कुल यही सटीक पैमाना होगा, पर ये एक फैक्टर हो सकता है कि जो अपने माँ बाप की रेस्पेक्ट करता है वो आगे चलकर तुम्हारी भी रेस्पेक्ट करेगा। ठीक है, जो अपने माँ बाप की रेस्पेक्ट नहीं कर रहा है, उनको उल्टा सीधा बोल रहा है, वो उनकी रेस्पेक्ट नहीं कर रहा है जिसकी वजह से उनका उसका अस्तित्व है, तो वो आप लोगों की रेस्पेक्ट कहाँ से करेगा। ये भी बात आप लोग ध्यान रखिए।
तो ये एक ऐसी बातें हैं जो मुझे लगता है कि खासकर एक इंसान के अंदर में उस चीज़ के लिए तो कम से कम रिस्पेक्ट होनी चाहिए कि जिसकी वजह से उसका अस्तित्व है, जिसकी वजह से वो इस दुनिया में है। अगर उसके लिए भी नहीं है तो फिर क्या ही रहेगा यार। चलिए जो भी है, कैसा रहा आज का दिन, कैसा रहा कल का दिन और कैसा आज का दिन आप लोग लेकर चलने वाले हैं। <laughs> देखते ही देखते यार ये जो साल है पूरा चला ही गया, ठीक है। बाकी अच्छे से एंजॉय करो यार ज़िंदगी को, पता नहीं कब किसके निकल जाए, बड़ी छोटी सी ज़िंदगी है ये, तो शानदार तरीके से एंजॉय करना है। डिसिप्लिन टेस्ट अपना बताना है कि क्या आज का शेड्यूल आप लोगों ने बना लिया है, कल का कैसा रहा उसका दिन आप लोगों का, कितने घंटे पढ़ाई की आप लोगों ने, उसको रिव्यू आप लोगों को करना है, रिव्यू कर लिया अच्छे से। और इसी के साथ में आज मॉर्निंग में ये वीडियो उसी टाइम पर देखिए जिस टाइम पर आ रही है। देखिए कल थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी, पर लेकिन इसीलिए मैं कहता हूँ यहाँ पर जब भी कभी कभी कोई छोटी मोटी दिक्कत हो जाती है तो आप लोग टेलीग्राम पर कनेक्ट रहो, क्योंकि मैं नहीं चाहता यार मेरी वजह से आप लोग की एक भी मिनट जो है वो इधर उधर हो। आप लोग देखते हैं यहाँ पर एग्जैक्ट मैंने यहाँ पर शेयर कर दिया था, जैसे वीडियो मुझे लग रहा था टाइम पे नहीं आएगी, मैं नहीं चाह रहा था कि आप लोग बार बार मोबाइल उठाकर देखो, बार बार चेक करो कि वीडियो आ गई कि नहीं आ गई, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से किसी की एक मिनट भी बर्बाद हो कैसे भी। इसीलिए मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि टेलीग्राम के साथ साथ में अगर आप लोग जाकर कम्युनिटी को चेक करोगे तो सारी की सारी बातें मैंने कम्युनिटी में भी आप लोगों के साथ में शेयर कर दी थी। आप लोग यहाँ पर देखना, कम्युनिटी में जहाँ से जाते हो, जहाँ पर क्वेश्चन पोस्ट नहीं करता हूँ मैं डेली, जो आप लोग अटेम्प्ट करते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखिए कम्युनिटी में भी मैंने चीज़ें डाल दी थी, एग्जैक्ट आप लोगों को बता दिया था कि मैंने कहा वीडियो जो है मतलब किस टाइम तक आ सकती है, तो उस टाइम पर आप लोग देख लेना यहाँ पर। तो यार मैं नहीं चाहता किसी भी तरीके से आप लोगों का एक मिनट भी जो हो वो इधर उधर हो, तो इसलिए आप लोग कोशिश करो कि टेलीग्राम पर कम से कम कनेक्ट रहो और कम्युनिटी टैग में आप लोग देखते रहो चीज़ों को, यहाँ पर सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाती हैं, ठीक है। इसी के साथ में जो भी पीडीएफ वगैरह रहती है वो मैंने आप लोगों को बोला हमेशा कि पीडीएफ वगैरह आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी, तो वो भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। पीडीएफ वगैरह सारी शेयर कर दी जाती है यहाँ पर। और भी कुछ ऐसी चीज़ें जो मुझे लगता है शेयर करने लायक है वो यहाँ पर शेयर कर दी जाती है। रिविज़न के लिए भी आप लोगों के लिए चीज़ें डाली जाती हैं, कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें भी डाली जाती हैं। और ये एक ऐसी वीडियो थी, मैं वीडियो के अंदर नहीं लगाई जानबूझ के। ये एक लड़का और लड़की जो है वो एक दूसरे से प्यार करते थे, लड़के ने ले जाकर जो हरकत लड़की के साथ में की है ना, ये वीडियो जो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हुई, पर लेकिन मेरा मन नहीं था कि मॉर्निंग में आप लोगों को कुछ ऐसी वीडियो दिखाई जाए, तो इसलिए मैंने टेलीग्राम पर डाल दी। पर एक बार इसको देखना जरूर, लड़का और लड़की जो किसी के प्यार में चक्कर में पड़ते हैं और फिर ऐसी एक दुर्घटनाएं आप लोगों को देखने को मिलती हैं, ये उसका एक जीता जागता नमूना है कि आप लोगों को अपनी लाइफ में कितना सतर्क रहना है। ये कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे लगा शेयर करनी है आप लोगों के साथ में, और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करना ताकि अंधा किसी के ऊपर यार विश्वास ना करो आप लोग, ठीक है। तो फिर ऐसी दुर्घटनाएं देखने को मिलती हैं, देखना आप लोग, मतलब देखकर आप लोगों का दिल दहल जाएगा। अभी मॉर्निंग में मत देखना, थोड़ा सा दोपहर वोपहर में देखना, इसीलिए मैंने ये वीडियो के अंदर शेयर नहीं की, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं, अपनी ज़िंदगी को आप कैसे लेकर चलना चाहते हैं आप लोगों के हाथ में है यार, तो उसको अच्छे से लेकर आप लोगों को चलना है और अपनी ज़िंदगी को एक पॉजिटिव नोट पर आप लोगों को हमेशा रखना है। डिस्कशन तो इतना शानदार होगा, आप लोगों का मजा आ जाएगा। एक पर्टिकुलर रिपोर्ट के बारे में मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा, हालांकि वो जो रिपोर्ट है वो भी मैंने टेलीग्राम पर आप लोगों के साथ में शेयर कर दी थी, उसको डाउनलोड कर लेना आप लोग जिसका इंटरेस्ट है पढ़ने में। तो ये पर्टिकुलर रिपोर्ट आप लोग देखते हैं, सोशल प्रोग्रेस इस जो यहाँ पर रिपोर्ट है, ठीक है। तो ये सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स के बारे में पूरी रिपोर्ट मैंने शेयर कर दी है, तो इसको भी आप लोग देख लेना अगर आप लोगों को लग रहा है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे मिल जाएगा। बाकी यार ज़िंदगी में किसी चीज़ के ऊपर विश्वास करो या ना करो, कम से कम थोड़ा सा विश्वास ना अपने ऊपर जरूर कर लेना और उस ऊपर वाले के ऊपर करना जो भी आप लोग मानते हो कि वो ऊपर वाला ना आप लोगों को अगर आप लोगों ने मेहनत की है तो आप लोग गिरने नहीं देगा। छोटे से बच्चे को हवा में उछालते हैं ना, उस टाइम पर छोटा सा बच्चा जो होता है उसको हंसता रहता है हमेशा, ठीक है, उसको पता है कि मुझे नीचे नहीं गिरने देगा ये इंसान। तो वो वाला कॉन्फिडेंस आप लोगों को रखना है अपने ऊपर भी और ऊपर वाले के ऊपर भी कि हाँ अगर हम लोगों ने मेहनत की है तो यार वो गिरने नहीं देगा, कभी ना कभी वो आप लोगों को सही मुकाम पर जरूर पहुंचाएगा। बस इतना ट्रस्ट बनाए रखना अपने अंदर और चीज़ों को सही से लेके चलते रहना, और थोड़ा सा एक दो ग्राम ट्रस्ट जो है वो मेरे ऊपर भी बना लेना, ठीक है, क्योंकि कई सारे बच्चे जो हैं थोड़ा सा चीज़ों को ना अलग तरीके से देखने लगते हैं। मैं जिस तरीके से चीज़ें कवर करता हूँ ना अलग अलग न्यूज़पेपर के, जो न्यूज़पेपर छपता है ना आप लोगों के सामने, जो न्यूज़पेपर आता है वो एग्जाम के लिए नहीं रहता है, वो आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देने के लिए आता है। उसमें एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें जो है वो बस हेडिंग रहती है आप लोगों के लिए। बैकग्राउंड की इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के लिए मैं डिस्कस करता हूँ यहाँ पर, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या रहती है, न्यूज़ बताता हूँ, उसके साथ में बैकग्राउंड की इन्फॉर्मेशन देता हूँ, उसके साथ में एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस करता हूँ एग्जाम में आए हुए भी और एक्स्ट्रा भी आप लोगों के लिए, लिए बनाए जाते हैं, और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करता हूँ। तो ये पूरा पैटर्न आप लोगों का देखने को मिलता है। इस पैटर्न में अगर एग्जाम की तैयारी करके चलोगे तो कभी भी आप लोग मार नहीं खाओगे। वीडियो के एंड में वोकेबलरी रहती है, एम आप लोगों का सी सेट का क्वेश्चन रहता है, prelims focus map based question भी आप लोगों के देखने को मिलेंगे दो तीन, जो कि आप लोगों की अच्छी प्रैक्टिस कराएंगे आज। तो बहुत सारा ऐसा कंटेंट रहता है कि पूरी वीडियो अगर ढंग से आप लोग देखोगे तो कभी भी आप लोग ज़िंदगी में प्रॉब्लम फेस नहीं करोगे, एक अच्छे लेवल पर आप लोगों की प्रिपरेशन होगी। तो all the best all of यार, अच्छे से चीज़ों को एंजॉय किया करो और जहाँ भी डाउट हो उसको पूछ लिया करो और फीडबैक जरूर दिया करो, जैसी भी आप लोगों को वीडियो लगती है अच्छी या बुरी बता दिया करो। पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश में दोनों टेलीग्राम पर मिल जाती है, जहाँ पर मैंने बताया, तो वहाँ से जाकर आप लोग इसको डाउनलोड कर लेना। और आंसर राइटिंग जो ग्रुप है ना, वहाँ पर आप लोग आंसर राइटिंग भी जाकर कर सकते हैं, बहुत सारे बच्चे शेयर कर रहे हैं। SLV पर नोट्स वगैरह मिल जाते हैं। यहाँ पर आप पचास हज़ार मेंबर हो गए तो कॉन्ग्रेचुलेसन्स, इस पर <coughs> ज़्यादा दिन हुए नहीं बनाए इसको और पचास हज़ार जुड़ गए हैं आप लोग यार। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आती रहती है। एक आर्टिकल भी डेली पोस्ट किया जाता है जिसको आप लोगों को पढ़ना चाहिए, एटलीस्ट चीज़ें अच्छे से आप लोग लेकर चल सकते हैं, ठीक है। और आंसर राइटिंग ग्रुप में आंसर राइटिंग ही आप लोग करना, एक दूसरे का आंसर रिव्यू भी कर लिया करो थोड़ा सा, और भी बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को एक दूसरे से सीखने को यहाँ पर मिल जाती है। देखो कितने प्यारे प्यारे आंसर पोस्ट किए गए हैं सबके द्वारा। तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब चलते हैं आगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी, अभी रिसेंटली हम लोगों ने गुड गवर्नेंस डे भी सेलिब्रेट किया गया। भारत रत्न अवार्डी हैं, इनका नाम आप लोगों को बताना है और किस ईयर में भारत रत्न मिला, देश के प्राइम मिनिस्टर किस टाइम तक रहे ये भी आप लोग बताइएगा, तो इनके बारे में हल्का सा पता होना चाहिए।
Important day, international day of epidemic preparedness, यानी कि एक तरीके से किसी चीज़ के लिए तैयार रहना। अगर कल को चल के कोई दिक्कत होती है आप लोग उसके लिए तैयार हैं तो आप लोग बहुत सारी प्रॉब्लम को झेल जाते हो। 27 December जो है वो इसी चीज़ के बारे में बात करता है। कोविड नाइन्टीन आया, पहली लहर के लिए हम लोग तैयार नहीं थे, दूसरी भी हम लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं की थी, पर तीसरी के लिए कमर कस के बैठे हुए हैं। सबने अपने मास्क वास्क निकाल लिए हैं, अपने सैनिटाइजर वैनिटाइजर लेके बैठे हैं। गवर्नमेंट ने सारी प्रिपेयरनेस अपनी एक तरीके से तैयार है गवर्नमेंट भी कि कल को ऐसा कुछ होता है तो वो उसको झेल जाएंगे। हमेशा सबसे ज़्यादा दर्द जो है वो पहली चीज़ देती है, तो फर्स्ट टाइम जो चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इसी के चलते इंफॉर्मेशन ट्रांसमिशन, साइंटिफिक नॉलेज, इसी के साथ में बेस्ट प्रैक्टिस, लोकल और इंटरनेशनल लेवल पर मिलकर काम करना, ये सारी चीज़ें उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालती है जो प्रॉब्लम सामने है। बात की जा रही है कोविड नाइन्टीन के लिए सिचुएशन आप लोग देख सकते थे अभी क्या महामारी मची। ऑक्सीजन के सिलेंडर किसी को नहीं मिल रहे हैं, किसी को दवाइयाँ नहीं मिल रही हैं, हॉस्पिटल में बेड नहीं मिल रहे हैं, हर एक घर में से कोई ना कोई इंसान जो है वो चला गया, रिश्तेदार यार दोस्त में, ऐसी कुछ कंडीशन आप लोगों को देखने को मिली। पर फिर से हम लोग तैयार हैं इस बीमारी के साथ में लड़ने के लिए। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। कुछ बातें अगर आप लोगों से पूछी जाएं जो आप लोग ध्यान रखिएगा, तीन शब्दों में डिफरेंस आप लोगों को याद रखना है। एक को बोलते हैं एंडेमिक, दूसरे को बोलते हैं एपिडेमिक और तीसरे को बोलते हैं पेंडेमिक। तो जो अभी हम लोगों ने कोविड नाइन्टीन को बोला था पेंडेमिक, पेंडेमिक का मतलब क्या होता है? ये पूरी दुनिया में काफी लार्ज स्केल पर बढ़ती हुई बीमारी नजर आएगी, कोई भी इससे बचता हुआ नजर नहीं आएगा। Sudden increase cases across several countries और कॉन्टिनेंट, किसी को नहीं छोड़ते हैं यहाँ पर, तो इसको आप लोग पेंडेमिक बोलते हो। एपिडेमिक क्या होता है? एपिडेमिक का मतलब होता है कि सडन इंक्रीज केसेस, एक लार्ज पोर्शन पॉपुलेशन उससे इंपैक्टेड हो गई, मान लीजिए साउथ अमेरिका हो गई या फिर मान लीजिए यहाँ पर अफ्रीका हो गई, कहीं किसी एक लोकल एरिया में बहुत केसेस आ जाना, उसको एपिडेमिक बोलते हैं। यानी बीमारी आ गई यहाँ पर कि हाँ ये एपिडेमिक हो गया यार वहाँ पर। पर लेकिन एंडेमिक क्या होता है? छोटे छोटे कुछ केसेस जो है वो अलग अलग रीजन में देखने को मिलना, ठीक है। तो ये होता है बेसिकली ये एंडेमिक। अगर आप लोग इन दोनों को मिक्स कर दोगे, यानी कि जहाँ छोटे छोटे केसेस हैं वहाँ ज़्यादा ज़्यादा केसेस हो गए, ठीक है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा उन एरिया में, अब ये पेंडेमिक बन जाएगा इन दोनों को मिक्स कर कर। तो ये शब्द जो एंडेमिक है, जो एपिडेमिक है और जो पेंडेमिक है, ये अलग अलग तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। और कल को कोई क्वेश्चन भी बने इनसे तो आप लोग बोलोगे यार ये क्या हो गया, तो समझ में ही नहीं आया। तो इन तीनों शब्द के बारे में एटलीस्ट आप लोगों को इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, तो इनको लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये याद रखना। कल जैसे मैंने बोला वीडियो के बारे में, एक बच्चा कह रहा है सर टाइम वेस्ट कर दिया बहुत ज़्यादा। यार मैंने फिर से वही बात बोल रहा हूँ यार, मैं तो ऑलरेडी शेयर कर देता हूँ चीज़ें, मतलब टाइम वेस्ट समझ रहे हो आप लोग, मतलब मेरा कितना जो शेड्यूल है वो ख़राब हो जाता है। मैं तो कभी कोशिश ही नहीं करता हूँ कि यार मेरी वजह से कुछ भी आपका बेकार हो, क्योंकि अगर मेरा शेड्यूल बेकार होगा तो आपका बेकार होगा, और मेरी जो शेड्यूल मॉर्निंग का बेकार हो गया तो फिर मुझे और भी पूरा दिन जो है बहुत सारी चीज़ें एडजस्ट करनी पड़ती है, ठीक है। उसके बाद में फिर मुझे और काम करने पड़ते हैं, तो उनमें मुझे सारी चीज़ें लेट होती चली जाती हैं, और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मेरे ऊपर डिपेंडेंट है, तो उसकी वजह से यार मैं हंड्रेड परसेंट कोशिश ये करता हूँ कि मेरी वजह से जो मैंने बोला है, खासकर आप लोगों ने देखा होगा क्वेश्चन की वीडियो जो संडे में मैंने आप लोग जो सैटरडे में आनी थी, मैंने पहले ही बता दी थी कि संडे में सैटरडे में नहीं आ पाएगी, ठीक है। उसके पीछे मैंने रीज़न भी आप लोगों को बता दिया था। मैं कभी भी नहीं चाहता कि एक मिनट भी इस दुनिया में किसी भी इंसान की मेरी वजह से बेकार हो यार, ठीक है।
तो उसको यार थोड़ा सा देख के मतलब मतलब ना <laughs> अजीब सा लगता है जब बोलते हैं ना कि सर आपकी वजह से टाइम बर्बाद हो गया। <laughs> चलो कोई नहीं, ऐसे एक्सट्रीमली सॉरी, मेरी वजह से ही था अगर देखा जाए तो। मैं अगर चीज़ों को ढंग से चेक कर लेता तो वो चीज़ें नहीं होती, पर फिर भी चलिए आगे से मैं ध्यान रखूँगा इस चीज़ का। वैसे वीडियो का टाइमिंग यही है, एग्जैक्ट सुबह छः बजे का मतलब छः बजे होता है, इस टाइम पर आप लोगों को मिल जाती है, ठीक है। तो कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए इसके बारे में, अब आप लोगों के माइंड में क्लियरिटी क्लैरिटी हो गई होगी। तो क्या है कोविड नाइन्टीन, उसको आप लोग क्या बोलोगे, उसको आप लोग बोलोगे पेंडेमिक, ठीक है। तो ये बात आप लोग ध्यान रखना, तो कोई भी माइंड में डाउट हो तो पूछ लिया करो। ये आर्टिकल स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछूंगा, क्या किसी ने कभी कोई कागज़ या फिर कोई लकड़ी या फिर कोई पत्ता, सूखा पत्ता कुछ भी जलाया है? ये मत बोलना कि सर नहीं हमने नहीं जलाया, हम ना बहुत इन्वायरमेंट फ्रेंडली हैं, ठीक है। <laughs> ऐसा नहीं बोलना, वरना फिर ये टॉपिक नहीं पढ़ने को मिलेगा आगे। कुछ भी अगर आप लोग जलाते हो तो आप लोगों ने एक चीज़ देखी होगी कि उसके बाद में राख बच जाती है। वो राख क्या होती है? वो राख होती है अवशेष। और कई बार अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि उस अवशेष में ऐसी भी चीज़ें होती हैं कि कुछ जली हुई होती हैं और कुछ अधकचरी यानी कि पूरी जली नहीं होती है, ऐसी बच जाती हैं। जैसे कि अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि आप लोगों ने जैसे कि घर में नहीं एक तरीके से गैस चलाना है तो लाइटर ना हो तो माचिस से जलाते हैं, या फिर आप लोग धूप बत्ती करने में अगर विश्वास रखते हैं, घर में जोत वगैरह जलाते हैं, तो माचिस में से जो एंड वाला पोर्शन बच जाता है जो जलानी होता है, यानी कि उसको फेंकना पड़ता है वरना उंगली जल जाती है, ठीक है। तो वो वाला पोर्शन क्या है, वो अवशेष बच जाता है। ऐसे ही आप लोगों को देखने को मिलेगा, कोई भी ईंधन आप लोग मैक्सिमम अगर जलाते हैं तो उसमें से कोई ना कोई अवशेष बच जाता है। ऐसे ही यहाँ पर अवशेष जिसको आप लोग बेसिकली अगर बोलोगे तो न्यूक्लियर वेस्ट बच जाता है काफ़ी लार्ज स्केल पर, जब हम लोग यहाँ पर अपना न्यूक्लियर एनर्जी क्रिएट करते हैं। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो वो अवशेष बचता है उसको जब हम लोग किस जब हम लोग उसको एक तरह से वेस्ट बचता है तो फिर उसको फेंकते हैं, तो उसको डिकम्पोज करने में, उसको एक तरीके से ख़त्म होने में बहुत तकड़ा टाइम लगता है, बहुत लंबा टाइम लगता है। आप लोगों ने पढ़ा भी होगा यहाँ पर ये केमिस्ट्री में कि उसको कई सौ साल बेसिकली लग जाएंगे उसको ख़त्म होने में, इतना ज़्यादा टाइम उसको लगता है। तो इसकी वजह से बहुत सारा न्यूक्लियर एनर्जी की वजह से बहुत सारा न्यूक्लियर वेस्ट जनरेट हो रहा था। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो वेस्टर्न वर्ल्ड है, जब भी मैं वेस्टर्न वर्ल्ड बोलता हूँ तो इसका मतलब समझ लिया करो कि मैं जो है बात कर रहा हूँ किसके बारे में, यूरोपियन एरिया के बारे में या फिर वेस्ट के बारे में, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका वगैरह, इनके बारे में बात कर रहा हूँ। तो हुआ क्या, यहाँ पर इन देशों ने ये करना स्टार्ट कर दिया कि भाई साहब न्यूक्लियर एनर्जी जो है उसको हम लोग इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि वेस्ट जो है वो काफ़ी लार्ज स्केल पर हो जाता है इकट्ठा और फिर वो इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। एक तरीका हैजार्ड है वो, एक तरीका मतलब बहुत ज़्यादा नुकसानदेह एक प्रोडक्ट आप लोग बोल सकते हैं। तो इन्वायरमेंट के बहुत सारे कंसर्न होने लगे क्योंकि रेडियो एक्टिव वेस्ट जो जनरेट हो रहा था उसकी वजह से, जो कि ह्यूमन हेल्थ के लिए या फिर उसके आसपास में जो जीव जंतु पाया जाता है उसकी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरनाक था। तो इसके चलते उन्होंने न्यूक्लियर एनर्जी को इस्तेमाल करना छोड़कर रिन्यूएबल एनर्जी पर शिफ्ट होना स्टार्ट हो गए। अब रिन्यूएबल एनर्जी जैसे कि विंड एनर्जी हो गया, सोलर एनर्जी हो गया, कई सारी ऐसी एनर्जी जिस पे वो शिफ्ट होना स्टार्ट हो गए।
पर लेकिन सारी चीज़ें जो हैं वो सिस्टमेटिक वे में नहीं चल पाती हैं, और ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, रिन्यूएबल एनर्जी पूरा नहीं कर रही है, तो फिर से घूमकर जो है या तो कोयला जलाओ। अब कोयला तो वैसे ही क्लाइमेट चेंज के नाम पे सब हाय तोबा कर रहे हैं, तो कोयले को न जलाकर न्यूक्लियर जो है उसको एक साधारण सा साधन माना जाता है, क्योंकि डायरेक्ट वे में <coughs> वो कोई धुआं वगैरह नहीं निकालता है, ठीक है, तो फिर भी औरों के कंपेयर में उसको ज़्यादा अच्छा माना जाता है। तो अभी जापान ने क्या किया है, रिवर्स कर दिया है न्यूक्लियर फेज आउट प्लान, यानी कि उन्होंने बोला था कि न्यूक्लियर जो चीज़ें हैं उसको फेज आउट करेंगे। क्यों? क्योंकि फुकुशिमा में यहाँ पर बहुत बड़ा एक डिजास्टर हुआ था, जिसकी वजह से जापान की बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो बर्बाद हुई थी, और ये लग रहा था कि अब जो है जापान जो है वो बेसिकली कभी भी न्यूक्लियर चीज़ जैसी चीज़ें यूज़ नहीं करेगा। आप लोगों को पता होगा न्यूक्लियर के बारे में जब भी हम लोग बात करते हैं तो जापान की हिस्ट्री कुछ ज़्यादा अच्छी रही नहीं है, पता है ना आप लोगों को। जापान के ऊपर हिरोशिमा नागासाकी पर वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर बॉम्ब गिराए गए थे, तो इसलिए जापान की हिस्ट्री के साथ में न्यूक्लियर जो है वो थोड़ा सा नेगेटिव इंपैक्ट डालता हुआ नजर आता है। और फिर आगे चल के कुछ इंसिडेंट देखने को मिले, जैसे कि Fukushima Daiichi nuclear power plant जो था वो इनका फट गया था, लगभग ये बात है मुझे लगता है शायद 2011 की आई थिंक, ठीक है ना, 2011 की। और मुझे हाँ एक डेट डेट याद आ गई, ग्यारह ग्यारह है बेसिकली, 11 मार्च, यानी कि ऐसे कर लेना 11 मार्च 11, यानी कि एक तरीके से 2011 की 11 मार्च को यहाँ पर ये इंसिडेंट हुआ। एक ऐसा न्यूक्लियर पावर प्लांट जो कि उन्नीस सौ सड़सठ में बनाया गया था जापान के अंदर में, वो न्यूक्लियर प्लांट जो है वो यहाँ पर इनका टूटा फूटा, जिसकी वजह से काफ़ी सारी दिक्कतें यहाँ पर देखने को मिली। यानी कि न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो एक तरीके से बर्बाद हो गया और उसकी वजह से बहुत सारे इशू जो हैं वो यहाँ पर क्रिएट हो गए। बर्बाद कैसे हुआ? सीधी सीधी बात है, कुछ उल्टी सीधी हरकतें हुई होगी। जी हाँ, वहां पर अर्थक्वेक आया, यानी कि भूकंप आया, और उस अर्थक्वेक की वजह से फिर सुनामी आई, और उस सुनामी की वजह से यहाँ पर सब कुछ जो है वो बर्बाद होता हुआ वहाँ पर नजर आया। तो उसकी वजह से आप लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पर जब न्यूक्लियर वेस्ट निकलता है और वो न्यूक्लियर वेस्ट अगर पानी में मिल जाए तो वो पानी कितना ज़्यादा खतरनाक होगा। अब तक भी जापान जो है बहुत सारा पानी जो है उसको सेव किए हुए है और उसको बार बार ओशन में छोड़ने की बात करता है, पर लेकिन जो दुनिया है उसको छोड़ने नहीं देती, बोलते हैं इसके अंदर बहुत सारे रेडियो एक्टिव तत्व होंगे और वो ओशन को बर्बाद करेंगे। जापान कहता है कि मैंने उसके अंदर से बहुत सारी चीज़ें जो है ख़त्म कर दी है, पर फिर भी कोई मानता नहीं है। तो ये कहानियाँ इतनी सारी मैंने क्यों सुनाई? सबसे पहले तो जितनी भी कहानी मैंने सुनाई है इसमें यहाँ पर ये सारी इंपॉर्टेंट है, जो जो पॉइंट्स मैंने बताए हैं, चाहे फुकुशिमा वाला हो, चाहे न्यूक्लियर वेस्ट वाली बात हो, चाहे यहाँ पर ये अभी न्यूक्लियर फेज को जिस तरीके से लेकर चल रहे हैं, ऑलरेडी यहाँ पर इनसे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में बन चुके हैं। अगर पुराने क्वेश्चन उठा के देखोगे, मैच करने के लिए आ जाता है कई बार, ठीक है। तो अभी यहाँ पर जापान न्यूक्लियर एनर्जी को फिर से इस्तेमाल करने की बात कर रहा है, वो उसको फिर से अडॉप्ट कर रहा है और फिर से न्यूक्लियर एनर्जी की ओर चल रहा है ताकि स्टेबल पावर सप्लाई जो है वो मेंटेन रखी जा सके। क्योंकि काफ़ी लार्ज स्केल पर जब कोई चीज़ शॉर्टेज होती है, आप लोगों ने देखा होगा अक्सर वही लोग टेररिस्ट बनते हैं जिनके घर वाले काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में होते हैं और उनको किसी न किसी तरीके से अपने घर को सपोर्ट करना होता है, तो उनको उसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाते उठाते कई सारे लोग उनका इस्तेमाल कर लेते हैं कि तुम्हारे घर वालों को ये चीज़ें प्रोवाइड करवा देंगे, तुम बस ये काम करना स्टार्ट कर दो, हमारे लिए बस ये काम कर दो। तो वो वाली बातें हैं। तो जापान को जब यहाँ पर कमी पड़ी तो जो प्रोग्राम चल रहा था कि न्यूक्लियर को हटाना है, अभी उसी से फिर से एनर्जी क्रिएट करना स्टार्ट कर दिया और इससे रिड्यूस होता है कार्बन एमिशन भी। क्यों? कोयला अगर जब आप लोग लेकर आओगे तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड काफ़ी लार्ज स्केल पर निकलेगी और उसी के साथ में और भी दिक्कतें देखने को मिलेगी। यहाँ पर इन्वायरमेंट में ऑलरेडी चाहते हैं कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली चीज़ों को यहाँ पर लेकर चलें, पर फिर भी आप लोगों ने सुना होगा कि दूध का जला हुआ छाछ भी जो है फूक मार मार कर पीता है। तो यहाँ पर ये जब ऑलरेडी फुकुशिमा जो यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिली तो उसके चलते नहीं चाहता इंसान कि यार न्यूक्लियर जैसी चीज़ों की ओर बढ़े, पर फिर भी वही है कि मजबूरी का नाम महात्मा गांधी। <laughs> मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, अच्छी कहावत है। <laughs> कोई बताएगा ये कहावत क्यों चलती है, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी? बताओ, देखता हूँ कोई महानुभाव है क्या हमारे इस बैच के अंदर में जो ये बात बताएगा। तो यहाँ पर इसके चलते यहाँ पर इनके द्वारा अडेप्ट किया जा रहा है और उसके चलते यहाँ पर ये चीज़ों को लेकर चल रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं कब तक चीज़ें आगे बढ़ती है। फुकुशिमा डिजास्टर वाली बात मैंने बताई, वो आप लोग जरूर याद रखिएगा। अभी आने वाले टाइम में जापान ने भी अपना एक टारगेट रख रखा है और वो भी बोल रहा है कि मैं कार्बन न्यूट्रल बन जाऊंगा आने वाले टाइम में, ठीक है। तो ये बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी, यानी कि जापान भी अपने आप को बोलता है कि जल्दी ही मैं कार्बन न्यूट्रल बनूंगा। जैसे INDIA का टारगेट है ऐसे ही जापान का भी टारगेट है अपने आप को कार्बन न्यूट्रल बनाने का, ऐसे ही चाइना का भी टारगेट है। INDIA का टारगेट कितना है? INDIA का टारगेट है सत्तर तक का, ठीक है, दो हज़ार सत्तर तक का। चाइना का टारगेट कितना है? दो हज़ार साठ तक का। जापान का टारगेट कितना है? जापान का टारगेट है दो हज़ार पचास तक का। अब आप लोगों को यूएसए का टारगेट बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर इनका टारगेट ये है कि कैसे अपने आप को कार्बन न्यूट्रल बनाना है। न्यूट्रल का मतलब क्या होता है? न्यूट्रल का मतलब ये होता है कि मान लीजिए आप लोगों ने आज की डेट में मॉर्निंग में उठे और मॉर्निंग में उठकर आप लोगों ने दबाकर जो है कुछ ब्रेड पकौड़े और पिज्जा सिज्जा पता नहीं क्या क्या खा लिया, उल्टी सीधी चीज़ें, और फिर उसके बाद में जाकर आप लोगों ने दबाकर एक्सरसाइज कर डाली, ठीक है, तो सारा कचरा जो है वो शरीर से बाहर निकाल दिया, यानी कि जितना फैट वगैरह आप लोगों ने खाया वो शरीर से बाहर निकाल दिया। तो ये हो गया न्यूट्रल करना चीज़ों को। पेड़ दस पेड़ जो है वो काट दिए, उसके बदले जो है दस पंद्रह पेड़ लगा भी दिए, तो क्या हो गया, वो न्यूट्रल कर दिया चीज़ों को। यानी कि वही है, सामने वाला थप्पड़ मारे तुम भी एक थप्पड़ मार दो, न्यूट्रल हो गया। <laughs> यानी कि इसका मतलब ये नहीं होता कि चीज़ें हो नहीं रही हैं, मतलब हो रही हैं पर बैलेंस बना दिया जा रहा है, उसको न्यूट्रल बोलते हैं। तो न्यूट्रल शब्द को आप लोग थोड़ा गलत तरीके से मत लेना, कई सारे लोग उसको गलत तरीके से लेने लगते हैं। न्यूक्लियर एनर्जी जो है वो दो हज़ार चौदह में जो उसका बेसिकली एक स्पेयर था वो था लगभग कितना, चार हज़ार सात सौ अस्सी गीगावाट। दो हज़ार इक्कीस में बढ़कर ये कितना हो गया, वो छह हज़ार सात सौ अस्सी हो गया। दो हज़ार चौबीस तक का ये पंद्रह बोला जा रहा है कि पंद्रह हज़ार सात सौ अस्सी, और दो हज़ार इकतीस तक का बोला जा रहा है कि लगभग बाईस हज़ार आठ सौ गीगावाट दुनिया में आप लोगों को न्यूक्लियर एनर्जी जो है वो यूज होती हुई नजर आएगी।
इससे फायदा क्या होगा? न्यूक्लियर एनर्जी का भी फायदा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे में देखा जाए क्लाइमेट चेंज को ध्यान में रखते हुए किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि पूरा फोकस है कि किसी न किसी तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड को रोका जा सके। कार्बन डाइऑक्साइड रुकेगी तो पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ने से रुकेगा, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ने से रुकेगा तो इसकी वजह से जो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो इंसानों की लाइफ पर, हेल्थ पर, एग्रीकल्चर पर या और भी जो खासकर इन्वायरमेंट पर जो ग्लेशियर पिघल रहे हैं उनके ऊपर, पास पानी के अंदर जीव जंतु रहते हैं उनके ऊपर जो इम्पैक्ट पड़ रहा है, उस इम्पैक्ट यानी कि उस प्रभाव को हम लोग कम कर पाएंगे। क्योंकि जैसे ही पानी जैसे ही पानी का लेवल बढ़ेगा, मैंने बोला कि कोस्टल एरिया के लोग जो हैं वो परेशान होने स्टार्ट हो जाएंगे। क्यों? पानी बढ़ता है तो फिर यहाँ पर इन एरिया में पानी बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। पर्टिकुलर खेती अगर आप लोग करनी है, यानी कि एग्रीकल्चर में अगर आप लोग जाना चाहते हैं तो एक टेम्परेचर होना चाहिए गेहूं को उगाने के लिए, चावल को उगाने के लिए। उस टेम्परेचर से ऊपर नीचे होगा तो वो खेती की पैदावार अच्छी नहीं होगी, ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। इसी तरीके से समुद्र के अंदर में जो जीव जंतु रहते हैं, अगर वहाँ पर किसी भी तरीके का चेंज आएगा तो वहाँ पर जैसे कोरल रीफ हो गया या कोई मछली, कोई ऐसा कोई भी ऐसा प्राणी जो एक प्रॉपर टेम्परेचर में रहता है, उनकी भी कंडीशन खराब होती हुई नजर आएगी। तो इसलिए कोशिश की जा रही है कि कुछ ऐसा किया जाए ताकि प्रॉब्लम जो है उसका सोल्यूशन निकाला जा सके। अभी ये जो बढ़ता जा रहा है, अभी फिलहाल के टाइम पर अगर आप लोग देखो तो लगभग आप लोगों को यहाँ पर ये बीच में देखने को मिलेगा इसके, ठीक है, कहीं पर बीच में यहाँ पर, पर लेकिन अभी आगे आने वाले टाइम में बढ़ेगा। तो अलग अलग तरीके से लोग जो है वो काम कर रहे हैं। जैसे जापान ने बोला है कि 60 साल से नीचे का जो भी हमारा रिएक्टर होगा वो उसको ठंडे बस्ते में डालेंगे और नया रिएक्टर बनाएंगे जो कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे होगा। क्योंकि जापान एक ऐसी जगह आने वाला देश है जहां पर बहुत लार्ज स्केल पर अर्थक्वेक और सुनामी आप लोगों को आते हुए नजर आते हैं, ये पर्टिकुलर एरिया। इसलिए कहते हैं कि जापान के लोग हमेशा तैयार रहते हैं, कल को जरा सा भी अगर कुछ गड़बड़ होगा वो तुरंत अपने आप को ठीक करने के लिए तैयार रहते हैं, इतने ज़्यादा एक्टिव लोग हैं। हमारी कंट्री में अगर इंसान की एक एवरेज लाइफ स्पैन देखा जाए कि कितनी ये टाइम जिंदा रहने वाला है, तो वो लगभग अड़सठ या फिर सत्तर के करीब आप लोगों को देखने को मिलेगी। यानी कि हमारे देश में एक इंसान जो है वो एवरेज अड़सठ से सत्तर साल जीता है। वही इंसान अगर जापान में आप लोग देखोगे लगभग यहाँ पर 84 से 85, यानी कि हमसे 15 साल ज़्यादा जीते हैं जापानीज लोग। यहाँ से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जापान में लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है वो हमसे लगभग 15 साल ज़्यादा है। तो यहाँ पर इनकी रहन सहन, खान पान, इनका डिसिप्लिन लाइफ, ये माना जाता है जापान के अंदर अगर किसी होटल में अगर टाइमिंग जो है वो आठ बजे है खाना खाने के, लास्ट टाइमिंग, अगर आप लोग वहां पर आठ बजे से एक भी मिनट लेट हो जाते हो तो आप लोगों को खाना नहीं मिलने वाला है। आठ बजे से लगभग चार पाँच दस मिनट पहले ही आप लोगों को पहुंचना पड़ेगा, यानी कि टाइम के इतने पाबंद हैं वो लोग, बिल्कुल ठीक है। जैसे नहीं आप लोग मॉर्निंग में एग्जैक्ट टाइम पर वीडियो देखने आ जाते हो, तो ये लोग जिसने अपनी ज़िंदगी में इतना डिसिप्लिन बना लिया है, ये सबके बस की बात नहीं होती। मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग कुछ भी ऐसा डिसिप्लिन क्रिएट कर पा रहे हो अपनी लाइफ में तो अपनी पीठ थपथपानी चाहिए आप लोगों को। लोग भाई साहब परेशान हो जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं ये डिसिप्लिन लाने में कि कैसे मॉर्निंग में उठना है, कैसे अपनी एक्सरसाइज करनी है, कैसे टाइम टेबल फॉलो करना है। बहुत सारे लोग इस फ्रस्ट्रेशन की ज़िंदगी जीते हैं पर लेकिन कर नहीं पाते हैं। अगर आप लोग कर पा रहे हो तो आप लोग बहुत सारे लोगों से आगे निकल चुके हो।
तो ये भी एक मोटिवेट होने वाली बात है अगर देखा जाए। जो जापानीज लोग सोचो वो दुनिया से आगे चल रहे हैं इसमें, उनकी टेक्नोलॉजी देखो कितना शानदार रिसर्च एंड डेवलपमेंट उनका देखो, उनके प्रोडक्ट की क्वालिटी देखो, वो काम करते हैं, मेहनत में विश्वास रखते हैं। तो ये जापान के बारे में कुछ बातें हैं यहाँ पर जो कि इस आर्टिकल से रिलेटेड आप लोग यहाँ पर देखते हैं। तो वो अपना नया डेवलपमेंट कर रहे हैं, अपनी नई टेक्नोलॉजी लेकर आ रहे हैं, नए तरीके से चीज़ों को स्टार्ट कर आ रहे हैं, ये चीज़ें आप लोग समझ सकते हैं। अभी ये तो हो गई जापान के बारे में। तो जापान के बारे में तो एक बेसिक चीज़ें होगी, क्वेश्चन पूछे डायरेक्ट तो आप लोग बता सकते हैं कि हाँ ऐसा कुछ होने वाला है और ये डेटा हो गया आप लोगों के सामने। पर लेकिन इतना नहीं छोड़ेंगे आर्टिकल को, इसके आगे अपने घर के बारे में भी थोड़ी बात करेंगे। मतलब हमारे देश में आज की डेट में कितने सारे रिएक्टर हैं जो कि बनाए जा रहे हैं और कितने सारे काम कर रहे हैं और क्या-क्या कहाँ कहाँ पर हैं, ये अक्सर आप लोगों से मैच करने के लिए क्वेश्चन बन जाया करता है। जैसे कि हमारा देश INDIA के अंदर में 22 ऑपरेटिंग न्यूक्लियर पावर रिएक्टर हैं जो कि इंस्टॉलेशन कैपेसिटी जो है वो 6780 मेगावाट आप लोगों को देखने को मिलेगी। कंफ्यूज मत होना, यहाँ पर गीगावाट के बारे में बात की जा रही है। कभी बोलो अरे सर ये तो INDIA के अंदर ही हो गया, आप तो बोले थे दुनिया में इतना है, ठीक है, तो मेगावाट में है और ये गीगावाट में है। तो मेगावाट और गीगावाट में डिफरेंस जानना है। एक गी, एक मेगावाट अगर आप लोग देखोगे यहाँ, मतलब एक गीगावाट अगर आप लोग देखोगे यहाँ पर, उसको अगर मेगावाट में आप लोगों को कन्वर्ट करना है तो, तो वन थाउजेंड मे, वन थाउजेंड मेगावाट के इक्विवेलेंट होगा, यानी कि one gigawatt is equal to one thousand megawatt, ठीक है। तो यानी कि हम लोग तो अब तक एक गीगावाट भी नहीं पहुंचे, हमारा देश, मतलब हमारा देश यहाँ पर मैंने पहुंच चुका है, <laughs> सॉरी सॉरी <laughs> क्योंकि यहाँ पर छः हज़ार, मतलब हम लोग छः गीगावाट, लगभग साढ़े छः गीगावाट के करीब हम लोग पहुंचे हैं, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो आज की डेट में ये कंडीशन आप लोग देखो, और दुनिया कितने की बात कर रहे हैं, छः हज़ार की बात कर रही है। तो इसका मतलब हमसे भी ज़्यादा बड़े बड़े धनुधर हैं इस पर्टिकुलर एरिया में जो कि काम कर रहे हैं काफ़ी लार्ज स्केल पर। अभी हमने भी काम करना स्टार्ट किया है, बहुत सारे एरिया में हम भी काम करते हैं, जैसे कि तारापुर हो गया महाराष्ट्र के अंदर में, राजस्थान का आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसी के साथ में मद्रास, इसी के साथ में क्या आएगा जो कि कर्नाटका के अंदर में कुंदकुलम बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। रसिया ने बोला रिसेंटली अभी कि टेंशन मत लेने का, पूरा फ्यूल जो है अपन प्रोवाइड कराएगा, बिंदास तरीके से इसको यूज़ करो। नरोरा उत्तर प्रदेश के अंदर में, इसी के साथ में काकरापारा जो आप लोग काकरा पर बेसिकली ये एटॉमिक जो पावर स्टेशन गुजरात के अंदर में। ये इतना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनता है एग्जाम में जिसकी कुछ हद नहीं। अगर आप लोग रियलिटी में स्टेट पीसीएस की अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो ये मैच करने के लिए पता नहीं कितनी बार पूछा जा चुका है। तो मैप के थ्रू ही बता दिया है किस किसकी कितनी कैपेसिटी बनाने की बात की जा रही है, तो बहुत लार्ज स्केल पर काम चल रहा है। अगर हम लोग ढंग से काम कर पा रहे हैं, सोचो यहाँ पर अगर हम लोग ढंग से काम कर पा रहे हैं तो हम लोग बहुत शानदार तरीके से बहुत कुछ यहाँ पर कर पाएंगे। जैसे कि 4700 मेगावाट यहाँ पर ये अभी जनरेट हो रहा है, और अच्छे लेवल पर हम लोग जनरेट कर पाएंगे। गीगावाट में कैपेसिटी बढ़ेगी अगर इनकी कैपेसिटी हम लोगों ने बढ़ानी स्टार्ट कर दी, जैसे कहीं 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, कहीं 3 से, कहीं 4 से, तो आने वाले टाइम पे हम लोग इनको और ज़्यादा बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। यानी कि हम लोग इन पर काम कर रहे हैं और एनर्जी की रिक्वायरमेंट भी बढ़ रही है, जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है उसी हिसाब से फिर चीज़ें बढ़ रही हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया। अब बात करें हमारे देश के बारे में अगर हम लोग कि अवेलेबिलिटी क्या है, हम लोग जो न्यूक्लियर मटेरियल यूज़ करते हैं, तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि मैक्सिमम जो न्यूक्लियर ये स्टेशन है, पावर स्टेशन ये चलाए जाते हैं किसके ऊपर, यूरेनियम के ऊपर। पर हमारे पास में यूरेनियम तो ना है भाया, तो हम लोग कैसे चलाते हैं, हम लोग थोरियम के ऊपर काम कर रहे हैं फिलहाल, क्योंकि हमारे देश में थोरियम जो है वो काफ़ी लार्ज स्केल पर अवेलेबल है। तो INDIA जो है वो लीडर है यहाँ पर इस रिसोर्सेज में थोरियम, और इसके ऊपर काफ़ी काम किया जाता है। बाकी हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग इंपोर्ट करते हैं काफ़ी लार्ज स्केल पर। एनुअली लगभग बोला जा रहा है हमारा जो है हंड्रेड बिलियन एनुअली स्पेंड करते हैं इंपोर्ट करने में पेट्रोलियम और कोल। कल को सोचो जो भी हम लोग क्रूड ऑयल यानी कि जो कच्चा तेल हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं इतना लार्ज स्केल पर, और हम लोग कोयला जो काफ़ी लार्ज स्केल पर हम लोग बाहर से खरीद कर लेकर आ रहे हैं इतना ज़्यादा है, तो अगर हम लोग कल को अपनी न्यूक्लियर एनर्जी को ढंग से डेवलप कर पाते हैं तो ये पैसा जो है लगभग जो हंड्रेड बिलियन यहाँ पर जा रहा है, ये कितना सारा पैसा हम लोग बचा पाएंगे। हम लोग इसको सिस्टमेटिक वे में यूज़ कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है, पैसा तो पैसा, आम के आम और गुठलियों के दाम। अगर हम लोग यहाँ पर इसको यूज़ करना बंद कर देंगे, हम लोग न्यूक्लियर एनर्जी इस्तेमाल करना बंद कर देंगे, तो क्लाइमेट में जो कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन एमिट हो रहा है, जो निकल रहा है, वो भी कम होगा। तो हमारा जो टारगेट है 2070 तक का कि हम लोग अपने आप को कार्बन न्यूट्रल बनाने वाले हैं, वो भी हम लोग यहाँ पर अचीव करते हुए नजर आएंगे, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो यहाँ पर कट होगा हमारा इंपोर्ट बिल, और काफ़ी सारी कंट्री मैक्सिमम इसी चीज़ से परेशान है कि इंपोर्ट ज़्यादा हो रहा है। इंपोर्ट जब होता है ना, आप लोग किसी देश के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हो, और डिपेंडेंसी खतरनाक है, तो इसीलिए यहाँ पर इसके ऊपर काम किया जा रहा है। स्टेबल और इसी के साथ में रिलायबल सोर्स की बात की जा रही है, यानी कि क्लीन एनर्जी है, हाई आप लोगों को यहाँ पर डेंसिटी इसकी देखने को मिलेगी सोर्स की अगर रिलायबल एनर्जी के बारे में बात करें, और चीपर रन होता है कोयले और गैस के कंपेयर में अगर देखा तो फिर भी सस्ता पड़ जाता है ये भाई साहब। तो जब सस्ता पड़ रहा है तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं है। हम लोग सस्ते के चक्कर में रशिया से इतना तेल खरीद डाला, हम लोगों ने सबको पीछे छोड़ दिया। <laughs> तो भाई साहब डिस्काउंट में मिल रहा है तो डिस्काउंट में तो हम लोग सामान लेने में माहिर हैं। आप लोगों को पता है कि जब अमेजन फ्लिपकार्ट की सेल चलती है, लोगों को सामान की जरूरत नहीं होती है, पर फिर भी डिस्काउंट पे मिल रहा है, तो इसलिए भाई साहब जो धड़ल्ले से सामान खरीदे जाते हैं, मतलब क्यों ले लिया, अरे डिस्काउंट पे मिल रहा था, चाहिए था वो तो बाद में देख लेंगे, समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर। ये खतरनाक चीज़ है, और ये एक तरीके से काफ़ी ज़्यादा एक स्ट्रेटेजिकली फॉलो भी किया जाता है यहाँ पर ये टेक्निक कि डिस्काउंट प्रोवाइड कराने से लोगों को लालच आ जाता है, भले ही वो चीज़ की जरूरत ना हो फिर भी इंसान खरीद लेता है। तो देखो यही चीज़ें चलती हैं, माफ के लोगों की इमोशंस का फ़ायदा उठाया जाता है। चैलेंज क्या है, इनसफिशिएंट न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन कैपेसिटी, ढंग से इंस्टॉलेशन कैपेसिटी नहीं है, ये दिक्कत देखने को मिलती है। पब्लिक फंडिंग इसमें ज़्यादा निकल कर नहीं आती है, ये भी काफ़ी बड़ी दिक्कत है। लैंड एक्वाइजेशन हमारे देश में एक तरीके का आप लोग बोल सकते हैं कि ये महाभारत है पूरा। क्यों? क्योंकि लैंड जो है वो प्राइवेट प्रॉपर्टी है। मेरे पास में कोई ज़मीन है, वहाँ पर आकर कोई बोलने लगे मुझे न्यूक्लियर पावर प्लांट लगाना है, भाई साहब अपनी ज़मीन बेच दो। अरे यार वो इज्जत बेइज्जती वाली बात है हमारे यहाँ पर। ज़मीन देखकर लोगों की शादी होती है और तुम ज़मीन खरीद रहे हो, ज़मीन बेचने का मतलब है गाँव में बेइज्जती हो गई।
तो ये समझ सकते हैं कि इंसान ने अपनी ज़मीन बेच दी, उसके बाबा परदादा ने ज़मीन रख रखी थी, तो वो इज्जत के साथ में कनेक्ट है। जबकि दूसरे देश में जाओगे, चाइना में सरकार की ज़मीन है, बोल दो कहाँ लगाना है न्यूक्लियर पावर प्लांट, वो रहा वहाँ लगाना है, कितनी चाहिए, पाँच हज़ार एकड़ जमीन चाहिए, कह रहा जा दे दी, साइन कर दिया, बस काम खत्म। यहाँ पे केस चलने लगते हैं भाई साहब, कोर्ट के अंदर में नहीं देते अपनी जमीन, वो वो चीज़ें देखने को मिलती है। क्लाइमेट के ऊपर जो इंपैक्ट है उसको देखना पड़ेगा, जो अवशेष बच रहा है, इनसफिशिएंट स्केल पर चीज़ें हो रही हैं और न्यूक्लियर वेस्ट जो काफ़ी ज़्यादा लार्ज स्केल पर आता है वो चीज़ें देखने को मिलेगी। तो अगर चैलेंज कोई लिखने के लिए पूछ ले आप लोगों से तो ये भी आप लोग हल्का सा आइडियाज के बारे में रखिएगा। साइंटिस्ट बनना चाहते हैं न्यूक्लियर के फील्ड में तो भाई साहब आप लोगों के सामने स्ट्रक्चर भी है यहाँ पर, कैसे कैसे काम करते हैं, न्यूक्लियर इरेक्टर जो न्यूक्लियर रिएक्टर रहता है यहाँ पर कैसे कंट्रोल होता है, इसके चल से कैसे एनर्जी निकल कर आती है, इससे स्टीम जनरेट होती है, उस स्टीम से टरबाइन घूमते हैं, उस टरबाइन से फिर आप लोग के जनरेटर घूमते हैं और उस जनरेटर के घूमने से फिर आप लोगों के घर पर जो है वो बिजली पहुँच जाती है। तो ये प्रक्रिया आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाती है इसकी कंप्लीट। ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है, इतने अच्छे से पढ़ा है, इसमें क्या क्वेश्चन आते हैं देख लो अपने आप, यहाँ पर आप लोगों के सामने है। 2011 में UPSC ने क्वेश्चन पूछा और आगे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ऐसी कोई बात ही नहीं है 2011 में ही पूछा है तो। बोला जा रहा है कि function of heavy water in the nuclear reactor, तो न्यूक्लियर रिएक्टर में जो हैवी वाटर रहता है, हैवी वाटर क्या होता है, उसको बोलते हैं एच टू ओ टू, ये आप लोगों ने सुना भी होगा बचपन में केमिस्ट्री के अंदर में। तो ये क्या काम करता है अगर पूछे, slow down the speed of neuron neutrons, दूसरा increase the speed of neutrons, cool down the reactor या स्टॉप द रिएक्शन जो न्यूक्लियर रिएक्शन होती है। एक बात ध्यान रखिएगा, जब भी UPSC कोई क्वेश्चन पूछे या कोई भी एग्जाम में कोई क्वेश्चन पूछे, अक्सर आंसर उसी में से होगा जो एक सीधा और दूसरा अपोजिट लिखा होगा, उसी में से कोई सा होगा, ठीक है, ये हमेशा याद रखिएगा। तो बाकी के दो तो आप लोग वैसे ही कट कर सकते हैं कॉमन सेंस से। अब इसमें कौन सा होगा, तो ए होगा या बी होगा, तो तार तुक्का मार मुक्का भी मारेंगे तो भी आंसर इंसान लगा के आ जाएगा, तो फिफ्टी परसेंट चांस होते हैं सही होने के। आंसर ए है। यहाँ पर स्पीड को कम करने का काम करता है न्यूट्रॉन्स की, जिसकी वजह से जो चेन रिएक्शन रहती है वो कंट्रोल रहे और वो चेन रिएक्शन के कंट्रोल रहने से एनर्जी जो है जितनी चाहिए उतनी हम लोग जनरेट कर सकें, यानी कि अपने कंट्रोल में रखकर इसको काम कराने की कोशिश यहाँ पर की जाती है, ऐसा बोल सकते हैं। तो नाभिकीय रिएक्टर पर UPSC क्वेश्चन पूछ चुकी है डायरेक्ट। सीधा सा प्यारा सा question nuclear power plant and states के बारे में मैच करने के लिए स्टेट पीसीएस के अंदर भी आप लोगों से पूछा जाता है, तो उसका भी क्वेश्चन हो गया आप लोगों के सामने और करेक्टली मैच करना है। बात की जा रही है कैगा के बारे में, तो कैगा कहां पर है, तमिलनाडु के अंदर में बोल दिया। नरोरा कहां पर है, उत्तर प्रदेश के अंदर में। कारापारा कहां पर है, ये आप लोगों को गुजरात के अंदर में। और तारापुर कहां पर है, यहाँ पर ये महाराष्ट्र के अंदर में। करेक्ट पेयर आप लोगों को मैच करना है, only one, only two, only three या फिर all of the above. Tension लेने की कोनो जरूरत ना है, इसका आंसर सी है और बाकी मैच करके आप लोगों को यहाँ पर दिखा दिया गया है, ठीक है। सारे के सारे अभी बताए थे आप लोग कौन से राज्य से आते हैं, क्या इनमें से किसी राज्य से आप लोग आते हैं? अगर आते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखना और उसको याद रखना। लिखने से चीज़ें याद रहती हैं, ये भी इसीलिए बोलता हूँ थोड़ा लिख लिया करो ताकि एग्जाम में न भूलें।
इतना हो गया, टॉपिक देख लिया, स्टेटिक देख लिया, बेसिक देख लिया, एक चीज और रह गई, इससे क्वेश्चन बनाए। जी हाँ, UPSC ऑलरेडी क्वेश्चन यहाँ पर पूछ चुकी है और आगे भी क्वेश्चन बन सकता है। बात की जा रही है with growing energy needs should India keep on expanding its nuclear energy programme, यानी कि एक तरीके से जो हमारी रिक्वायरमेंट बढ़ रही है, तो with growing energy needs should India keep, एक तरीके से लगातार चलते रहना, एक्सपेंड करते रहना न्यूक्लियर एनर्जी प्रोग्राम, उसमें विस्तार करते रहना चाहिए। Discuss the facts and fears associated with the nuclear energy, क्या क्या हमारे डर हैं, क्या क्या तथ्य हैं, क्या क्या आकांक्षाएं हैं, उसके ऊपर आप लोगों को कमेंट कर रहे हैं। जैसे बोला ना जापान के बारे में, जापान में सुनामी आ गई, ये सब चीजें हो गई। जब तमिलनाडु के अंदर में कुंदकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट लगाया जा रहा था, उस टाइम पर दुनिया भर के प्रोटेस्ट हुए थे, वहां पर भी काफी लार्ज स्केल में ये बोल के कि यहां पर दिक्कत देखने को मिलेगी आने वाले टाइम में। तो लोगों के अंदर इस चीज को लेकर काफी ज्यादा फियर यानी कि भय भी रहता है कि ये सही है या फिर गलत है। ये भी पॉइंट आप लोग यहां पर याद रखिएगा, ठीक है। तो पूरा टॉपिक जो है इस तरीके से पढ़ो कि चक्षु खुल जाए, कोई भी दिक्कत न रहे। पूरी बेसिक इन्फॉर्मेशन बैकग्राउंड के साथ में सारी चीज़ें आप लोगों को एक एक बता दी है, क्या क्या चीज़ें हैं INDIA के अंदर में, क्या क्या है वो भी सारी आप लोगों को एक एक पॉइंट बता दिया है। और इसी के साथ में कैसा होता है, UPSC ने कौन सा क्वेश्चन पूछा है, मैंने एक क्वेश्चन आप लोगों को वैसे भी दिया है यहाँ पर, और इसी के साथ में ये हो गया। तो फीडबैक जरूर देना, पसंद क्या पसंद आया, क्या डाउट है उसको पूछ लेना, और इसके चलते चीज़ें जो है माइंड में क्लियर करके चलना, ठीक है। मजा आया कि नहीं आया? बस तो यही मजा चाहिए, ठीक है। दोस्तों हम लोग एक सोसाइटी में रहते हैं और सोसाइटी में रहने के साथ साथ में एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीज़ देखने को मिलती है कि लोग जो हैं वो एक दूसरे के साथ में कंपेयर करते रहते हैं। जैसे कि सामने वाले को देखेंगे कि कैसे कपड़े पहने हुए हैं, उसके कपड़े को देखकर उसको जज करते हैं, उसके पास में कैसा फ़ोन है, कैसी घड़ी है, किस तरीके के जूते पहने हुए हैं, उस तरीके का इंसान का ड्रेसिंग सेंस देखकर इंसान को एक तरीके से जज करते हैं कि कितना अमीर है, किस तरीके से इसको रेस्पेक्ट देनी है। कई बार ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है। हम लोग कई बार पैसे के हिसाब से अपनी जो सोसाइटी में प्रोग्रेस देखते हैं लोगों की, अक्सर हम लोग नॉलेज जो है उसको हम लोग एक तरीके से साइड में कर देते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कि इंसान के एटिकेट्स कैसे हैं, उसको क्या लोगों के साथ में बात करके कितना इज्जत देता है, संस्कार कैसे हैं, उसके बारे में हम अक्सर बातें नहीं करते हैं। तो यहाँ पर जो मैं आप लोगों से एक इंडेक्स के बारे में बात करता हूँ, वो इंडेक्स कई सारी चीज़ें चेक करता है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए और जिसके बारे में आप लोग जब देखेंगे आसपास में तो आप लोगों को चलेगा पता कि अच्छा ऐसी ऐसी भी चीज़ें होती हैं, तो आप लोग उन चीज़ों को और अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाओगे। तो मैं यहाँ पर आप लोगों से जो बातें कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स के बारे में। तो इंडेक्स जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक भी आप लोगों का हो जाता है। अक्सर यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं डायरेक्ट इंडेक्स से, और एक तरीके से क्वेश्चन भी ऐसा बन सकता है आज के डेट में तो जो कि एक थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल पे जाके पूछा जा सकता है। और खासकर अगर आप लोगों से कुछ लिखने के लिए भी पूछा जाए तो उसके लिए भी ये काफ़ी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक बन जाता है, ठीक है।
अभी अगर बात करें तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर टॉपिक को आप लोग UPSC के जीएस पेपर थ्री के साथ टू के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं, जहाँ पर रिपोर्ट और इंडेक्सेस के बारे में बात की जाती है। इसी के साथ में यहाँ पर ये जो इंडेक्स है ये पर्टिकुलर डिटेल में कवर किया गया पीआईबी के द्वारा। तो यहाँ पर एक तरीके से गवर्नमेंट सोर्स है, तो, तो भी आप लोगों यहाँ पर इसके ऊपर ट्रस्ट बनता है कि हाँ यार गवर्नमेंट के द्वारा खुद बताया जा रहा है। तो अभी सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स जो है फॉर स्टेट और डिस्ट्रिक्ट, यानी कि जो हमारे देश में राज्य हैं और जो जिले हैं उनके लिए रिलीज किया गया economic advisory council to the prime minister. तो यानी कि जो हमारे देश में जो किस तरीके की सामाजिक प्रगति है उसको चेक किया जा रहा है। आर्थिक और सलाहकार परिषद जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब के अंडर में आती है उसके द्वारा यहाँ पर ये चेक किया जा रहा है। तो वो अपने यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये पिक्चर दिखाती है कि इंसान के पास में कैसी एक तरीके से कितना पैसा है, गाड़ी है, कैसी मनी है, बैंक बैलेंस है, कैसी उसकी लाइफ चल रही है। तो यहाँ पर ये इंडेक्स क्या चेक करता है, अगर आप लोगों से पूछा जाए कि यहाँ पर चलो ठीक है यार इसकी इंडेक्स की रैंकिंग दे दी यहाँ पर कि पर्टिकुलर इसकी इतनी रैंक है उसकी इतनी रैंक है, तो क्या ये पैटर्न लेके चलता है उस रैंकिंग को चेक करने का। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सोशल जो प्रोग्रेस इंडेक्स है वो तीन चीज़ें चेक करता है। पहली जो कैटेगरी है उसमें बोलता है कि बेसिक ह्यूमन की नीड क्या है, यानी कि एक इंसान को अपनी ज़िंदगी जीने के लिए क्या चाहिए। दूसरा है उसकी जो वेलबींग के बारे में बात करते हैं, वेलबींग में क्या क्या चेक करेगा वो भी बात करेंगे। और तीसरा अपॉर्चुनिटीज़ क्या है इसके बारे में यहाँ पर बात करता है। यानी कि ये जो इंडेक्स है ये सीधा सीधा तीन चीज़ों पर फोकस करता है यहाँ पर कि भाई साहब ये चीज़ें चेक करो समाज के अंदर में, सोसाइटी के अंदर में, और उसके बेस पर हम लोग बताएंगे कि ये डिस्ट्रिक्ट यानी कि ये जिला, ये राज्य यानी कि ये स्टेट किस तरीके की प्रोग्रेस पे चल रहा है, तो उसकी प्रोग्रेस देखी जाएगी। तो अपने ही आप में एक अच्छा इंडेक्स है जो कि समाज को काउंट करके चलते हैं, ना कि ओनली जीडीपी को काउंट करता है। इंसान की बेसिक आवश्यकता क्या होती है अगर मैं आप लोगों से पूछूं तो कोई भी बोल देगा कि रोटी, कपड़ा और मकान। तो इसी तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि क्या वो खाता पीता है, बेसिक उसकी मेडिकल केयर क्या है, क्या यहाँ पर एयर, वाटर और सैनिटेशन ये सारी फैसिलिटी प्रॉपर मिल रही है, रहने की जगह और पर्सनल सेफ्टी, ये भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो उस एरिया में क्या इंसान की बेसिक आवश्यकताओं की पूर्ति हो रही है, तो यहाँ पर ये चेक किया जाता है, ठीक है। तो ये एक तरीके से कंट्री में जो लोग हैं उनके लिए बेसिक इसेंशियल है कि इंसान को रोटी, कपड़ा, मकान, सिक्योरिटी मिले, तो इसके ऊपर फोकस रहता है। अगर ये भी नहीं है तो वो जिंदा कैसे रहेगा, दूसरे काम कैसे करेगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोग बोल सकते हैं बेसिकली कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप लोग इंसान की जो सिक्योरिटी हो गया, प्राइवेसी हो गया, तो इंसान जिंदा रहेगा तो चीज़ें आगे बढ़ेगी ना। तो पार्ट थर्ड में संविधान के अंदर जब आप लोग जाओगे तो आप लोगों को फंडामेंटल राइट देखने को मिलते हैं। तो आर्टिकल 21 वो राइट टू लाइफ के बारे में बात करते हैं। सुना होगा ना आप लोगों ने कि जान है तो जहान है, तो वहां से आप लोग इसको कनेक्ट करके देख सकते हैं। दूसरा जो है ये है फाउंडेशन ऑफ वेलबींग। वेलबींग मतलब इंसान जो है वो स्वस्थ है, ठीक अपनी जिंदगी एंजॉय कर रहा है, तो एक तरीके से इसको बोल सकते हैं आप लोग, एक तरीके से इंसान की लाइफ के बारे में यहाँ पर बात की जाती है। उसकी नॉलेज कैसी है किसी चीज़ों को लेकर, ठीक है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन किस तरीके से वो एक्सेस कर पा रहा है हेल्थ और वेलनेस के बारे में, और कितना सस्टेनेबल है जिस इन्वायरमेंट में वो रहता है, यानी कि जिस माहौल में वो रह रहा है वो कितनी सस्टेन है, आगे की लाइफ कैसी होने वाली है वहाँ पर, उसकी ज़िंदगी कैसी चल रही है, उसके एक तरीके से नॉलेज या इन्फॉर्मेशन या हेल्थ या वेलबींग, इन सब के बारे में, और कैसा इकोसिस्टम है वहाँ पर रहने का, तो एक इन्वायरमेंट कैसा है, रहने लायक है या फिर ऐसे ही चल रही है, ठीक है। अपॉर्चुनिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक बेरोजगार नवयुवक से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी के बारे में कौन बात करेगा, तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जरूरी है कि इंसान को उसके अधिकार भी मिले कि हाँ उसके बारे में सुना जा रहा है, उसकी बातें सुनी जा रही है, उसको बोला जा रहा है, अच्छी एजुकेशन मिले, यहाँ पर पर्सनल फ्रीडम मिले, चॉइस मिले, और इक्विटी एंड इंक्लूजन के बारे में बात की जाती है। कहने का मतलब यहाँ पर ये सबको यहाँ पर एक तरीके से एक इक्वल अपॉर्चुनिटी भी यहाँ पर मिलनी चाहिए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक समाज में, सोसाइटी में ये चीज़ें चेक की जाती हैं और उसके बेस पर फिर देखा जाता है कि वो समाज जो है वो कैसा है, वो राज्य कैसा है, वो डिस्ट्रिक्ट कैसा है, वो स्टेट किस तरीके से, वो कंट्री कैसे चल रही है। तो ये पैरामीटर रख दिए गए इनके द्वारा चेक करने के। तो अगर ये पैरामीटर फिट हो रहे हैं तो इसका मतलब है बढ़िया, बड़ा, बड़ा बढ़िया काम कर रहा है भाई साहब, तो अच्छी बात है यहाँ पर। और ये जो मैंने आप लोगों को बताया है ना यहाँ पर, ये, ये कई सारे और इंडिकेटर में डिफरेंट आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो इनको कवर किया जाता है, और सोशल प्रोग्रेस जो है वो यहाँ पर चेक की जाती है। अगर फाइंडिंग्स के बारे में यहाँ पर आप लोगों से मैं बात करने बैठूं कि भाई साहब ठीक है ये तो बातें हो गई, रिजल्ट कैसा आ रहा है, <coughs> रिजल्ट कैसा आ रहा है निकल कर, इसके बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो याद रखिएगा यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट जो बातें निकल कर आ रही है, जो सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स में सबसे अच्छे लेवल पर आप लोगों को देखने को मिलेगा वो आप लोगों को नजर आएगा पुदुचेरी। पुदुचेरी आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये अलग अलग एरिया में आप लोगों को देखने को मिलता है, जो कि सबसे बेस्ट कैटेगरी में है। सबसे लोवेस्ट कैटेगरी में कौन है? दोनों भाई झारखंड और बिहार। आप लोगों को पता है झारखंड और बिहार पहले एक ही हुआ करते थे, पर लेकिन 2000 में इनको अलग करके अलग अलग स्टेट यानी कि राज्य बना दिया गया। तो हाईएस्ट तो पौंडीचेरी है, लोवेस्ट में झारखंड और आप लोगों को बिहार देखने को मिलेगा। पर अगर बेसिक नीड के बारे में बात करूं, जैसे अभी मैंने बताया यहाँ पर वेलबींग फाउंडेशन, एक तरीके से वेलबींग और ये सारी चीज़ें अपॉर्चुनिटी, तो इनमें अलग अलग अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर अगर बात करूंगा बेसिक ह्यूमन नीड्स के बारे में तो गोवा, पुडुचेरी और लक्षद्वीप, ये गोवा हो गया, ये पुदुचेरी हो गया और ये लक्षद्वीप आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये ट्रायंगल जो है ये बेसिक इंसानों की आवश्यकताओं की पूर्ति करने में ये टॉप पर है, ठीक है। और इसी के साथ में इनके साथ में अगर फोर्थ भी आप लोगों को जोड़ना है तो आप लोग यहाँ पर चंडीगढ़ को जोड़ेंगे, ठीक है। तो यानी कि ये जो है ट्रायंगल तो यहाँ पर एक यहाँ तीन तो कम से कम याद रखेगा, ये टॉप पर है इंसान की बेसिक आवश्यकताओं की पूर्ति यहाँ पर सबसे बेस्ट होती है पूरे देश के अंदर में। यहाँ क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पर रहते हैं तो आप लोग खुश नसीब हैं, बेसिक इंसान की चीज़ें उसको आराम से अच्छे से मिल जाती हैं, ठीक है। वेलबींग के बारे में अगर बात करें कि इंसान जो है किस तरीके से उसको चीज़ें, जो वेलबींग वाला जो सेक्शन है अगर उसको आप लोग देखोगे, यानी कि ये वाले सेक्शन में क्या क्या चीज़ें उस इंसान को मिल रही हैं अगर उसके बारे में चेक किया जाएगा तो उसमें सबसे टॉप पर कौन आप लोगों को देखने को मिलेगा, मिजोरम, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख और गोवा। गोवा फिर से यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। मिजोरम कहाँ पर है, जैसे ही बोलता हूँ माइंड में आना चाहिए, तो मिजोरम हो गया यहाँ पर। इसी के साथ में लद्दाख आप लोगों को देखने को मिलेगा, लद्दाख में काफी कुछ डेवलपमेंट हुआ, और गोवा। तो वेलबींग के बारे में यहाँ पर इनको आप लोगों को सबसे बेस्ट मानेंगे। इन्वायरमेंट के मामले में मिजोरम, नागालैंड और मेघालय नॉर्थ ईस्ट के देखने को मिलेंगे। मिजोरम हो गया, नागालैंड हो गया और मेघालय हो गया। तो इन्वायरमेंट सबसे अच्छा आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आप लोग इन्वायरमेंट यानी कि पर्यावरण प्रेमी हैं तो ये आप लोग देखते हैं। अपॉर्चुनिटी सबसे अच्छी कहाँ पर देखने को मिलती है, तो ये सबसे बेस्ट कैटेगरी जो अपॉर्चुनिटी में आएगा वो है तमिलनाडु। तो ये काफ़ी अप्रिशिएट करने लायक बात है यहाँ पर अगर आप लोग इसको देखोगे। टॉप बेस्ट परफॉर्मिंग डिस्ट्रिक्ट में अगर कोई आप लोगों से पूछे तो मिजोरम, मैंने जैसे अभी आप लोगों को स्टेट के बारे में बात की तो इसका इसका जो एरिया है आइजोल, हिमाचल प्रदेश का सोलान आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी के साथ में यहाँ पर जो शिमला हिमाचल प्रदेश का ही ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये बेस्ट परफॉर्मिंग डिस्ट्रिक्ट की कैटेगरी में आप लोगों को यहाँ पर नजर आएंगे। सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं, ठीक है, ये अगर आप लोग थोड़ा सा और अलग अलग तरीके से इसको देखना चाहते हैं, जैसे मैंने सारी बातें यहाँ पर बताई है वो सारी बातें तो हैं, पर लेकिन अलग अलग से भी देखना चाहते हैं कि very high social progress index किसका है, तो यहाँ पर पौंडीचेरी, लक्षद्वीप, गोवा, सिक्किम, तो सारे आप लोगों को यहाँ पर मैंने बता दिए। जिस भी राज्य से आप लोग आते हैं, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप लोग आते हैं, उसके बारे में थोड़ा आइडिया रखिएगा। देखिए यहाँ पर रैंक दे रखी है आप लोगों के सामने, यहाँ पर ही रैंक, ठीक है। तो सिक्किम, मिजोरम ये बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा। आगे चलेंगे यहाँ पर ये हाई सोशल प्रोग्रेस के बारे में बात करेंगे तो ये आप लोग देखते हैं, जैसे जम्मू कश्मीर, पंजाब, दादरा नगर हवेली, लक्षद्वीप, नागालैंड, ये देखने को मिलेगा। ऊपर मिडिल सोशल प्रोग्रेस में जाके देखेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलेगा। ये सारा डेटा जो आप लोगों के लिए उठाया गया है, ये डायरेक्ट जो रिपोर्ट है ना वो उस रिपोर्ट से उठाया गया है, ठीक है। थोड़ा सा और यहाँ पर जाकर आप लोग देखेंगे तो लोएस्ट जो यहाँ पर सोशल प्रोग्रेस में नजर आएंगे यहाँ पर, और उसके साथ में वेरी लो में आप लोगों को देखने को मिलेगा आसाम, बिहार, झारखंड। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये पूरी की पूरी रिपोर्ट। अगर थोड़ा सा आप लोग और डिटेल में जानना चाहते हैं कि नहीं यार इस रिपोर्ट के बारे में तो और पता होना चाहिए, सोसाइटी के बारे में पता होना चाहिए, हमारा समाज कैसा है, तो पूरी की पूरी रिपोर्ट जो है वो टेलीग्राम पे मैंने शेयर कर दी है ऑलरेडी, उसको जाकर आप लोग देखेंगे तो वहाँ पर आप लोगों को चीज़ें समझ में आ जाएगी। टेलीग्राम पर जब आप लोग जाकर चेक करेंगे तो पूरी रिपोर्ट आप लोगों को वहाँ पर जाकर देखने को मिल जाएगी। इसके ऊपर बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन भी है यहाँ पर, ये थोड़ा सा फैक्चुअल है क्वेश्चन, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों को फैक्चुअल देखने को मिलते हैं, तो हल्का सा आइडिया रखिएगा इसके बारे में। जैसे सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स के बारे में अगर मैं बात कर रहा हूँ तो बोला गया कि ये कॉम्प्रिहेंसिव टूल है जो कि सर्व करता है एज ए होलिस्टिक मेजर, यानी कि एक तरीके से पूरा व्यापक तरीके से कवर करता है कि समाज में क्या क्या दिक्कतें हो रही हैं उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। इसका एम है प्रोवाइड कराने के लिए systematic account of the social progress, यानी कि सोशल प्रोग्रेस का systematic account all level in the country. जैसे मैंने डिस्ट्रिक्ट के बारे में भी आप लोगों से बात करी, स्टेट के बारे में बात करी, और कंट्री के लेवल पर तो फिर आप लोगों को चीज़ें देखने को मिल ही जाती है। तो यानी कि ये जो है एक देश के अंदर में होलिस्टिक प्रोग्रेस आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हुआ नजर आता है। तो ये अपने ही आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि ये होलिस्टिक पिक्चर आप लोगों को दिखा रहा है, तो उसके बारे में आप लोगों को आइडिया होना चाहिए कि ऐसे ऐसे चीज़ें आप लोगों को देखने को मिल रही है, ठीक है। तो सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स जो है वो अपने आप में इस तरीके से आप लोग यहाँ पर काउंट कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पे बोला गया कि इसका एक्सटेंसिव फ्रेमवर्क जो है उसके अंदर 89 इंडिकेटर सेंट्रल लेवल पर है और 49 स्टेट लेवल पर है। सही आंसर क्या है? Only one, only two, all three या फिर none of the above. A B C F D आप लोगों के हिसाब से सही आंसर क्या होगा? सही आंसर है इसका क्या? अटेम्प्ट कर लिया, सही नहीं पूछा गया, इनकरेक्ट पूछा गया, तो ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन, ये ध्यान रखेगा। आंसर हो गया इसका ए, यानी कि वन स्टेटमेंट गलत है और वो है यहाँ पर ये। क्यों? क्योंकि यहाँ पर स्टेट लेवल होगा और यहाँ पर होगा डिस्ट्रिक्ट लेवल, सेंट्रल लेवल की यहाँ पर बात नहीं चल रही है, स्टेट लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर देखने को मिलेगा। <coughs> ठीक है, अगर हम लोग INDIA की परफॉर्मेंस के बारे में अगर बात करें तो हमारे देश की परफॉर्मेंस भी इसमें आप लोगों को कोई ज़्यादा अच्छी हालांकि देखने को मिलती नहीं है। ओवरऑल अगर देखोगे, अगर यहाँ पर 169 देश का सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स निकाला जाता है तो हमारी रैंक उसमें 110 के करीब आप लोगों को देखने को मिलती है। ठीक है, ग्लोबल लेवल पर जब हम लोग सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स के बारे में हम लोग बात करते हैं तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर बात करें जो यहाँ पर इकोनॉमिक, जो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं ना, यहाँ पर ये पर्टिकुलर जो ऑर्गेनाइजेशन इसके लिए काम कर रही थी जिसको हम लोग economic advisory council of prime minister बोल रहे थे, ठीक है, तो रेस्पॉन्सिबल है, एनालाइज करती है डेटा को यहाँ पर ये पर्टिकुलर, और एक तरीके से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट देश में कहाँ पर क्या क्या चीज़ें चल रही हैं उसके बारे में एक आइडिया भी यहाँ पर लगता है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप लोग याद रखिएगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब इससे क्वेश्चन भी क्या बन सकता है अगर आप लोगों से पूछा जाए सोसाइटी में प्रोग्रेस के बारे में, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहाँ पर तैयार किया गया है, जो कि आप लोगों को लिखने में भी मजा आएगा और इसमें कई सारी चीज़ें आप लोग लिख सकते हैं। जैसे कि डिस्पाइट द कंसिस्टेंट जो experience of the high growth, हमारे देश में हाई ग्रोथ रहती है, जीडीपी हम लोग काफ़ी अच्छी बताते हैं, इतना शानदार चल रहा है, India still goes with the lowest indicators of human development, पर फिर भी इंसानों की खस्ता हालत रहती है, किसी को जॉब नहीं मिल रही है, किसी को एजुकेशन नहीं मिल रही है, किसी को हेल्थ की सर्विस नहीं मिल रही है। तो इसको आप लोग एक तरीके से एग्जामाइन करना है। मतलब क्या हो गया, मतलब यह है कि देखने में तो बहुत सारी चीजें हैं, बड़ी बड़ी चीजें हैं यार, ये चल रहा है वो चल रहा है, पर इन रियलिटी जब आप लोग ग्राउंड लेवल पर जाकर चीजों को चेक कर रहे हो तो बड़ा ही डिफरेंट तरीके का नज़ारा आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये बातें यहाँ पर बोली जा रही है, यानी कि ऊंची दुकान और फीके पकवान वाली बात यहाँ पर बोली जा रही है। तो अपने ही आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। तो टॉपिक को तैयार इस तरीके से अब आप लोगों को करना है। समझ में आ गया कि क्या क्या पूछा गया है, इसमें सारे इंडिकेटर्स क्या क्या हैं, कौन यहाँ पर प्रस्तुत कर रहा है, ये यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसको इन शब्दों में भी यहाँ पर आप लोगों को लिखकर बयां कर दिया गया है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। हिंदी और इंग्लिश में तो चीज़ें मिल ही जाती हैं, जो जो चीज़ें पढ़ाई हैं सारी की सारी बेसिक चीज़ें यहाँ पर हैं, इसमें शॉर्ट फॉर्म में भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। ये जो रिपोर्ट है ये आप लोगों को मैंने बोला टेलीग्राम पर भी आप लोगों को मिल जाएगी रिपोर्ट, Study Lover Veer के नाम से टेलीग्राम में सारी चीज़ें यहाँ पर मैं पोस्ट करता हूँ, तो यहाँ पर आप लोगों को रिपोर्ट भी पोस्ट कर दी गई है। ठीक है, तो जाकर देख लेना इसको आप लोग अगर और थोड़े से ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं तो। और बाकी आप लोगों के सामने डेटा मैंने रखी दिया है यहाँ पर, क्वेश्चन भी हो गया और आंसर राइटिंग का भी हो गया, तो इसको भी प्रैक्टिस कर लेना आंसर राइटिंग ग्रुप में जाकर। तो बेसिक चीज़ें थी, कोई भी डाउट कंफ्यूजन हो तो पूछ लिया करो, माइंड में डाउट लेकर नहीं जाना है। ओके, एक डायलॉग आप लोगों ने अक्सर सुना होगा कि अपने घर में आग लगी हो तो इंसान को दर्द होता है और दूसरे के घर में लगा हो तो इंसान मजे लेता है। वही रियलिटी आप लोगों को देखने को मिलेगी। जब यहाँ पर बात करते हैं चाइना के बारे में, तो चाइना जो है अगर देखोगे उसके आज के डेट में रसिया के साथ में काफ़ी अच्छे रिलेशन है और उसके पीछे रीज़न भी है क्योंकि रसिया के पास में कोई और ऑप्शन है नहीं, ऐसा माहौल क्रिएट हो गया है। तो इसके चलते यहाँ पर जब भी कोई एक्सरसाइज होती है तो यहाँ पर रसिया को मजबूरन जाना पड़ता है। पर यही चाइना जब INDIA के साथ में उल्टी सीधी हरकतें करता है तो रसिया बिल्कुल यहाँ पर चुप आप लोगों को नजर आएगा। अभी मैं आप लोगों से बात करूंगा ईस्ट चाइना सी के बारे में। इंपॉर्टेंट मैप लोकेशन भी आप लोगों से यहाँ पर पूछी जा सकती है। और वैसे भी यार ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, कहाँ पर साउथ चाइना सी है, कहाँ पर ईस्ट चाइना सी है, अगर इनके बारे में थोड़ा थोड़ा आप लोगों को आइडिया रहेगा तो अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। जब आप लोग न्यूज़ सुनेंगे, कोई आप लोगों से बातें करेगा तो अच्छे से आप लोग रिप्लाई कर पाएंगे। ओके, हिंदू के द्वारा भी कवर किया गया ये पर्टिकुलर आर्टिकल और Indian Express में भी था। डिफेंस के टॉपिक के साथ में आप लोग इसको कनेक्ट कर सकते हैं। रिसेंटली रसिया और चाइना के बीच में एक ज्वाइंट नेवल एक्सरसाइज देखने को मिली ईस्ट चाइना सी के अंदर में। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को लोकेशन दिखाता हूं ईस्ट चाइना सी की। एग्जैक्ट लोकेशन कहां पर है, तो ये ईस्ट चाइना सी आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा। ठीक है, एग्जैक्ट लोकेशन यहां पर है। ऊपर थोड़ा सा जाएंगे तो नॉर्थ कोरिया है, किम जोंग उन वाला देश। <laughs> मेरी ऐसी क्यों चुट रही है, अभी एक दोस्त से बातें कर रहा था तो थोड़ा सा ना एक जैसे बातें करते हैं तो कई बार ना कई सारे लोगों को कंट्री का नाम याद नहीं आता, कंफ्यूजन हो जाता है। तो नॉर्थ कोरिया के बारे में बातें चलने लगी तो कह रहा है वही जो किम जोंग उन का देश है। <laughs> मैंने कहा वही वाला। <coughs> तो बंदा इतना फेमस है, इतना ब्रांड है बंदे का कि देश का नाम नहीं जानते हैं लोग, पर लेकिन उसका नाम जानते हैं। ठीक है, तो इसको कहते हैं ब्रांडिंग। <laughs> नीचे साउथ कोरिया है, यहाँ पर साउथ कोरिया के लीडर का नाम पता है किसी को? बताओ चलो। इधर थोड़ा जाएंगे तो जापान है, जापान के कौन है आज के डेट में प्राइम मिनिस्टर बताना। ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर सी आप लोग को ईस्ट चाइना सी देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसके बारे में आप लोग देख सकते हैं। तो ये ईस्ट चाइना सी जो मैंने अभी आप लोगों को दिखाया, इसके बारे में मैं आप लोगों से बातें कर रहा हूँ। अभी थोड़ा सा और नीचे अगर आप लोग आएंगे तो काफ़ी फेमस एरिया है जिसके बारे में आप लोगों ने जरूर सुना होगा, साउथ चाइना सी। यहाँ पर चाइना सबके साथ में कबड्डी खेलता है। ठीक है, <coughs> पहले ईस्ट चाइना सी आप लोग देख लीजिए, मैप में एग्जैक्ट लोकेशन आप लोगों के सामने है। अपने देश के कंपेयर में आप लोगों को जरूर पता होना चाहिए। जैसे अपनी प्यारी कंट्री यहाँ से जाएंगे तो ये ईस्ट चाइना सी है और यहाँ पर आएंगे तो ये साउथ चाइना सी है। तो ऐसे आप लोग इसको माइंड में क्लियर रखिएगा। ठीक है, अभी बात करता हूँ यहाँ पर ईस्ट चाइना सी के अंदर में। तो यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर आप लोग जाएंगे तो येलो सी आप लोगों को देखने को मिलेगा। थोड़ा सा और ऊपर जाएंगे तो यहाँ से आप लोगों को सी ऑफ जापान नजर आ जाता है और इसके जस्ट थोड़ा सा नीचे अगर आप लोग आएंगे तो फिलीपीन सी नजर आ जाता है। तो ये वो इंपॉर्टेंट लोकेशन है जो कि आप लोगों से मैप में अगर माइंड में क्लियर रहेगी तो कोई क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग उसको बता पाओगे। Seoul exact location South Korea, इसके अंदर में कैपिटल आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगी।
ये अगर आप लोगों ने समझ लिया तो हल्का सा अंडरस्टैंडिंग आप लोगों की साउथ चाइना सी को भी लेकर होना चाहिए। साउथ चाइना सी एक ऐसा एरिया है जहां पर हर एक देश जो है वो अपने सींग लड़ाए बैठा है। मतलब हर एक देश कहता है कि ये मेरा एरिया और चाइना बोलता है कि तुम कुछ भी बोल लो, ये सारा माल मेरा है। क्यों? क्योंकि मेरे नाम पर है यार, ठीक है, तो मेरे नाम पर है तो मेरा होगा ये। तो चाइना सबके साथ में यहाँ पर लड़ता है, चाहे वो वियतनाम हो, चाहे यहाँ पर आप लोग देखो इधर ब्रुनई हो गया, मलेशिया हो गया, फिलीपीन हो गया, इनको किसी को भी इनका एरिया नहीं देता है, बोलता है कि मेरी दादागिरी है यहाँ पर। ये पार्शल आइलैंड आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। स्पार्टली आइलैंड वाला एरिया भी आप लोगों को यहीं पर ही नजर आएगा। इसी के साथ में चाइना का क्लेम आप लोगों को जो यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये क्लेम आगे चलकर जापान के साथ में भी इरिटेशन क्रिएट करता है चाइना का। चाइना की जापान के साथ में यहाँ पर आइलैंड देखने को मिलेंगे, तो उसके साथ में इस चाइना सी में इनकी दिक्कतें देखने को मिलती है। उनका नाम याद आ रहा है किसी को? बताओ, चलो थोड़ा कमेंट बॉक्स में लिखो, देखो कौन किस किस के याद आया, भूल गए। <laughs> थोड़ा सा टाइम हो गया पढ़ाई हुए, पर लेकिन फिर भी हल्का सा सर्च करना, ठीक है। सर्च करोगे तो लंबे समय तक थोड़ा सा और याद रख पाओगे। बाकी आंसर तो अगले दिन आप लोगों को मिल ही जाते हैं। देखिए जो भी बच्चा आंसर देता है, आप लोग अच्छे से एक काम करना है कि उस चीज़ के बारे में ऐसा नहीं कि बस आंसर देने के लिए आंसर देने हैं, उस चीज़ को थोड़ा सा पढ़ा भी करो, उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश किया करो। अफरा तफरी तो यहाँ पर है नहीं कि भागना है, आंसर देना है, तो अपनी चीज़ों को ढंग से लेकर चलो ताकि लंबे समय तक उन चीज़ों को आप लोग याद रख पाओ, ठीक है। अभी ये जो एक्सरसाइज यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रही है, ये एक्सरसाइज का बेसिक पर्पज क्या है? ये बोल रहे हैं कि हम लोग यहाँ पर ये एक्सरसाइज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि एंटी सबमरीन ड्रिल है यहाँ पर। ये अगर कोई भी उल्टी सीधी हरकतें होती है इस पर्टिकुलर एरिया में तो उसको हम लोग रोकेंगे। नेवल कोऑपरेशन बढ़ेगा यहाँ पर रसिया और चाइना के बीच में, बेसिकली यहाँ पर इस पर्टिकुलर एरिया में, तो मिलकर काम भी कर पाएंगे। तो एक तरीके से अपनी पावर का डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे हैं, यानी कि हम लोग कितने ताकतवर हैं वो दिखाने की कोशिश की जा रही है। और एक नया एरा और पार्टनरशिप का स्टार्ट हो रहा है दोनों देशों के बीच में। क्यों? क्योंकि उधर यूएसए और वेस्टर्न वर्ल्ड जो है वो रसिया को जो है एक तरीके से बार बार उसको छेड़ता रहता है, ठीक है। <laughs> जैसे नहीं छोटे छोटे बच्चे रहते हैं उनको छेड़ते हैं और वो बार बार चिल्ला के पड़ते हैं और रोते हैं, ए मम्मी। <laughs> तो वही काम वो रसिया के साथ में कर रहे हैं, बार बार रसिया को छेड़ रहे हैं और पुतिन भाई साहब जो है फिर उल्टा उनको धुन देते हैं पकड़ के। तो ये हरकतें यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो इसके बारे में ये तो बेसिक हो गया कि मैप बेस्ड क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। अब कुछ मैं आप लोगों को INDIA का जो एक्सरसाइज है चाइना और रशिया के साथ में वो भी बता देता हूं, ताकि अगर लिखने के लिए आ जाए तो आप लोग लिख सके। बात की जा रही है हैंड इन हैंड, ये कम से कम आप लोग जरूर याद रखिएगा। जितने खूबसूरत हमारे रिलेशन चल रहे हैं चाइना के साथ में आज की डेट में, ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनर आप लोगों से पूछ सकता है NDA CDS वगैरह के अंदर में डायरेक्ट, ठीक है। तो प्रैक्टिस है ज्वाइंट जो प्लानिंग और कंडक्ट कर रहे हैं काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन, तो सेमी अर्बन एरिया जो खासकर जो टेरेन वाला एरिया सेमी अर्बन वाला, उसमें आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यानी कहने का मतलब यहाँ पर ये कि ये हैंड इन हैंड एक्सरसाइज जो है दोनों कंट्री के बीच के शहरी इलाकों में यहाँ पर ये कंडक्ट कराई जाती है। रसिया के साथ में हमारी एक्सरसाइज इंदिरा army वाली एक्सरसाइज है यहाँ पर 2003 में यहाँ पर ये स्टार्ट की गई थी और फर्स्ट ज्वाइंट ट्राई सर्विस ये 2017 में कंडक्ट की गई। ट्राई सर्विस शब्द का मतलब समझते हैं आप लोग, इसमें एयरफोर्स, नेवी और army तीनों मिलकर यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं, तो उसको ट्राई सर्विस एक्सरसाइज का नाम आप लोग यहाँ पर दे देते हैं। इसी के साथ में एक्सरसाइज यहाँ पर यहाँ पर टेंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा T S E N T S E N T R, ठीक है। तो ये army की एक्सरसाइज है यहाँ पर। रसिया और जो INDIA है उसकी army जो है उनकी एनुअल ये ट्रेनिंग साइकिल आप लोगों को देखने को मिलती है दोनों देश के बीच में। तो ये भी आप लोगों से पूछे कोई तो कंफ्यूज आना आप लोगों को नहीं है, ठीक है। अभी आप लोगों से एक मैप बेस्ड क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसको आप लोगों को अच्छे से अटेम्प्ट करना है, तो देखता हूं कौन सही आंसर उसका देगा। क्वेश्चन बड़ा ही प्यारा है और कई बार अगर मैप में आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी नहीं होगी तो कंफ्यूजन क्रिएट यहाँ पर कर सकता है। बात की जा रही है ईस्ट चाइना सी की लोकेशन के बारे में और स्टेटमेंट सारी ऐसी ऐसी दे रखी हैं कि आप लोग कंफ्यूज भी यहाँ पर हो सकते हैं। जैसे क्या बोला गया है कि लोकेटेड है नॉर्थ सी, लोकेटेड है north of the sea of Japan, यानी कि सी ऑफ जापान जो है उसके नॉर्थ में है ईस्ट चाइना सी। बोला गया लोकेटेड है वेस्ट ऑफ येलो सी, यानी कि जो येलो सी है उसके वेस्ट में देखने को मिलेगा। बोला गया कि ये लोकेटेड है east of the yellow sea, ये येलो सी के ईस्ट में है यानी कि पूर्व पश्चिम में, और वेस्ट ऑफ फिलीपीन सी। तो सही आंसर क्या आप लोगों के हिसाब से ए बी सी या फिर डी। वीडियो को पॉज कर कर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो क्योंकि अभी सारी बातें मैंने एक एक डिटेल में आप लोगों को यहाँ पर बताई है कि कहाँ पर ये लोकेटेड है, ये फिलीपीन सी हो गया आप लोगों का, ये यहाँ पर हो गया। तो सही आंसर क्या हो गया आप लोगों के हिसाब से? कर लिया अटेम्प्ट? सही आंसर है डी, यानी कि ये हो गया फिलीपीन सी। और अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ, ठीक है। तो ये क्या हो गया, फिलीपीन सी के वेस्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया, आंसर यहाँ पर इसका डी हो गया। तो मैप बेस्ड क्वेश्चन बड़े इंटरेस्टिंग एग्जाम में आप लोग के बन जाते हैं। एक्सरसाइज के बारे में भी क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछा जाए, एक्सरसाइज हैंड इन हैंड जो है वो army की एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज इंदिरा जो है वो एयरफोर्स की एक्सरसाइज है, और एक्सरसाइज यहाँ पर T S E N T R जो है वो army की एक्सरसाइज है। कौन सा पेयर इनकरेक्टली मैच है ये ध्यान से पढ़ा करो, वरना क्वेश्चन का तो पता होगा आप लोगों को, पर लेकिन इन रियलिटी आप लोग फिर भी क्वेश्चन को गलत अटेम्प्ट करके आओगे, तो इसलिए कहता हूं कि ये ध्यान आप लोगों का होना चाहिए। तो क्या बोला गया, सही आंसर क्या हो गया यहाँ पर? सही आंसर हो गया यहाँ पर only one pair, only two या ऑल थ्री या फिर नन। सही नहीं पूछा गया, इनकरेक्ट पूछा गया। तो इनकरेक्ट क्या है यहाँ पर? आंसर इसका ए, ओनली वन पेयर, और वो क्या है, ये है एक्सरसाइज इंदिरा, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, आंसर यहाँ पर इसका ए देखने को मिल गया, बाकी दोनों बिल्कुल एग्जैक्टली और करेक्ट मैच है यहाँ पर ये। तो ये होता है टॉपिक को ढंग से तैयार करना। क्या बेसिकली न्यूज़ थी, मैप बेस्ड लोकेशन आप लोग ही होगी, क्या क्या प्रॉब्लम चल रही है उसको देखकर है, INDIA के साथ में क्या रेफरेंस पॉइंट है, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी आप लोग ही होगी। तो इस तरीके से टॉपिक को तैयार करते हैं, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो, तो बताना, फिर उसको दूर किया जाएगा। दोस्तों ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि हिंदू के द्वारा भी कवर किया गया ये टॉपिक, और Indian Express और भी कई सारे न्यूज़पेपर के द्वारा कवर किया गया। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि देखो, अगर सोसाइटी में, समाज में, दुनिया में कुछ गलत हो रहा है और उसके लिए कुछ कानून है तो समझ में आता है कि कोई ना कोई सज़ा मिलेगी अगर कुछ गलत करेगा। पर लेकिन कुछ ऐसी भी चीज़ें होती हैं जो कि अनहोनी टाइप की घटना होती है जिसके ऊपर कोई कानून नहीं होता है, तो उसका क्या किया जाए आखिर। आखिर मैं क्या बात कर रहा हूँ, सोचो कोई रॉकेट जो है वो लॉन्च किया गया, कोई सैटेलाइट जो है वो लॉन्च किया गया और यहाँ पर वो अपनी कक्षा में न पहुंचकर वो आकर एक ऐसे एरिया में गिर जाए जहाँ पर बहुत सारे लोग रहते हैं, तो वहाँ पर कई सारे लोगों की जान चली जाए, तो इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? मतलब कौन बोलेगा कि हाँ ये मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी थी और मेरी गलती है, उसको कौन यहाँ पर उसकी भरपाई करेगा? इसके लिए दुनिया में कोई भी कानून नहीं है। सोचो INDIA से कोई सैटेलाइट लॉन्च किया और वो चाइना के अंदर जाकर गिर गया, ठीक है, तो आप लोग सोचो क्या होगा। तो एक तरीके से समझ सकते हैं यहाँ पर, तो इसको किस तरीके से बेसिकली देखा जाए, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं जो अनकंट्रोल हो जाती हैं। तो इसके बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिसके बारे में क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर भी। और खासकर अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो आप लोग देखेंगे यहाँ पर, जैसे कि अगर बात की जाए, जैसे UPSC ने 2016 में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा, ठीक है, डायरेक्ट UPSC ने क्वेश्चन पूछा है, बोला कि डिस्कस करो Indian achievement in the field of space science and technology. और आज की डेट में सबसे एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है ना, वो है डेब्री की, यानी कि जो भी मलबा होता है आकाश के अंदर में, उसके बारे में कई बार बात की जाती है। तो उसको भी आप लोग याद रख सकते हैं कि आकाश का जो कचरा है उसके लिए कई सारे आज की डेट में प्रोग्राम चलाए जाते हैं। बात की जा रही है how the application of this technology has helped India in its socio economic development. ये एक ऐसा क्वेश्चन हो गया जो कि जर्नलिस्टिक क्वेश्चन है, यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में हमारे अचीवमेंट क्या हैं और उससे सोसाइटी को क्या फ़ायदा हुआ है। जैसे इसरो के कई सारे ऐसे आज की डेट में सैटेलाइट आप लोग बोल सकते हैं जिससे कहाँ कहाँ पर हमारे खेतों में क्या क्या पैदावार हो रही है उसके बारे में पता चल रहा है, रियल टाइम इन्फॉर्मेशन का पता चलता है। तो हमारे देश में हम लोग आज के डेट में I R N S से हम लोग काम कर पा रहे हैं, हम लोग को ज़रूरत नहीं है जो कि US का जी पी एस सिस्टम है उसको यूज़ करने की। तो ये हमारे बहुत सारे आज की डेट में देखते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के बारे में अगर मैं बात करूं, बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट आप लोग यहाँ पर देखते हैं जो कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हम लोगों ने बहुत आगे आज के डेट में बढ़ चढ़कर काम किया जा रहा है। हमारी जो पृथ्वी है एक तरीके से उस पर जो हमारा देश है वो कहीं ना कहीं एक तरीके से आविष्कारों का देश रहा है, अगर हिस्ट्री आप लोग उठाकर देखोगे। वो अलग बात है कि अभी हम लोग कुछ ऐसी चीज़ों में उलझ गए हैं आकर प्रेजेंट टाइम पे सोशल मीडिया में और दुनियादारी में कि हम लोगों ने अपने अंदर की पावर को पहचानना बंद कर दिया है। पर लेकिन हिस्ट्री उठाकर देखोगे तो हम लोग एक बहुत ही पावरफुल देश की कैटेगरी में आते हैं। अगर आप लोग देखोगे <coughs> मैक्सिमम चीज़ें जो हैं उनका कहीं ना कहीं रूट जो है वो अपने देश में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन ये एक अच्छा क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकते हैं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर आप लोग इस टॉपिक को कवर कर सकते हैं। अभी हुआ क्या बेसिकली यहाँ पर लगभग 140 के करीब एक्सपर्ट जो हैं उनके द्वारा साइन किया गया एक लेटर। ये एक ओपन लेटर था और ये ओपन लेटर पब्लिश किया गया आउटर स्पेस इंस्टीट्यूट के द्वारा। और यहाँ पर जो नेशनल है, जो देश हैं और जो मल्टीलेटरल एफर्ट है, उनको बोला गया कि इसके ऊपर क्या करोगे अगर कल को कोई अनकंट्रोल कोई ऐसा सिस्टम आकर कहीं पर गिरता है और वहाँ पर कई सारे लोगों की जान चली जाती है उसकी वजह से, तो कैसे आप लोग इसको देखोगे। तो यानी कि अनकंट्रोल है, और नहीं कहते कि एक तरीके से बिना पैंदी का लोटा है, वो तो जहाँ गिरेगा वहीं पर ही एक तरीके से हाहाकार मचाएगा। तो आप लोग इसको कैसे देख रहे हो?
ये एक ऐसी चीज़ है जो कि अर्थ में किसी भी लोकेशन पर जाकर गिर सकती है। सबसे बड़ी बात क्या होती है, मान लीजिए कोई भी हम लोगों ने रॉकेट लॉन्च किया, तो जो रॉकेट लॉन्च किया यहाँ पर वो पहले आसमान में जाएगा। आसमान में जाने के बाद में बेसिकली क्या होता है, जैसे सैटेलाइट अगर लॉन्च कर रहे हैं तो वो फिर वहाँ पर उसको छोड़कर कुछ पोर्शन है जो कि आकर आप लोगों को यहाँ पर गिरता हुआ नजर आता है। कुछ डेब्री होती है, कुछ ऐसा बेसिकली एरिया होता है जो कि ढंग से जला भी नहीं होता है, वो नहीं कहते कि एंटायरली बर्न नहीं हुआ है, तो कुछ बचा कुछ अवशेष होता है वो भी पड़ता है आकर। तो कोई भी ऐसा इंटरनेशनल लेवल पर एग्रीमेंट नहीं है जो इस तरीके की चीज़ों को रिस्ट्रिक्ट कर सके या फिर मैं बोलूँ तो कंट्रोल कर सके। तो इसके ऊपर काम करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। तो इसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है कि इन चीज़ों को हम लोग कैसे देख कर चलते हैं, इसके ऊपर काम <coughs> क्यों यहाँ पर हम लोग नहीं कर रहे हैं। तो कई सारे बच्चे, कई सारे बेसिकली बच्चे बोल रहे थे कि सर ये खांसी नहीं जा रही है। <laughs> एक्चुअल में यार खांसी नहीं है, पता नहीं धसका टाइप का है ये, ठीक है। खांसी तो होती है, मतलब खांसे जा रहे हैं, ठीक है, कई बार गला दुखा देती है खांसते खांसते, ये खांसी नहीं है। कई बार क्या होता है कि इसे बोलते बोलते मैं क्या करता हूँ, सांस ज़्यादा लंबा खींच जाता हूँ सेंटेंस कंप्लीट करने के चक्कर में, क्यों ना इंटरप्शन ना हो, जो बात बोल रहा हूँ वो पूरी पूरी हो जाए उसके चक्कर में, तो उसकी वजह से कई बार थोड़ा सा धसका टाइप का आता है ये, ठीक है। तो ये खांसी नहीं, खांसी नहीं है, वरना खांसी में तो ना एक तरीके से इतना ज़्यादा खांसा जाता है कि इंसान जो है बहुत ज़्यादा एक तरीके से कंट्रोल भी नहीं कर पाता है, ठीक है। तो जैसे नहीं अनकंट्रोल रॉकेट के बारे में बात करो तो अनकंट्रोल खांसी रहती है फिर वो, तो ये आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो कई सारे बच्चे जो हैं उसको लेकर टेंशन रहता है, सर ये खा लो वो खा लो, सारे नुस्खे बता देते हैं बाबा दादा नाना नानी वाले सारे नुस्खे सही है, मतलब अच्छा लगता है जब आप लोग इस तरीके से केयर करते हो, ये अपने आप में एक मतलब पॉजिटिव फीलिंग देती है अंदर से। <laughs> तो यहाँ पर ये जो रॉकेट है आकर कहीं पर गिरता है तो यहाँ पर उसके बारे में कौन बात करेगा, तो उसके चलते यहाँ पर चीज़ें देखने को मिलती है। तो अनकंट्रोल री एंट्री, तो यहाँ पर मान लीजिए यहाँ से कोई फर्स्ट स्टेज यहाँ से लॉन्च किया, फिर चली चीज़ें और फिर ऐसे आकर और फिर यहाँ से आकर ये चीज़ें ऐसे गिरनी स्टार्ट हो गई, तो उसको कैसे आप लोग टैकल करके चलोगे। उसका पाथ जो होता है लॉन्च करते टाइम तो आप लोग ठीक है आप लोग डिटरमाइन कर दोगे, पर लेकिन जब अनकंट्रोल होता है, जब आकर गिरता है, तो फिर उसके बारे में क्या किया जाएगा। स्मॉल पीसेस भी कई सारे देखने को मिलते हैं, कई सारी डेब्रीज यहाँ पर देखने को मिलती है, तो ये जरूरी है और ये कंसर्न का रीज़न भी है। अगर बात करें ये आज की डेट में कोशिश ये की जाती है कि ये चीज़ें लैंड पर ना गिरे, यानी कि ये चीज़ें जो है वो ओशियन के अंदर ही गिरे जाकर, पर लेकिन ओशियन के अंदर भी कुछ ना कुछ तो जीव जंतु होते होंगे ना, उनके ऊपर भी दिक्कत पड़ेगी, तो इसके चलते यहाँ पर बात की जा रही है। अभी पार्ट ऑफ रशियन रॉकेट 2018 में और चाइना का रॉकेट जो था अभी उसके बारे में आप लोगों ने बात की, ये रिसेंटली अभी INDIA के अंदर भी यहाँ पर कुछ पोर्शन इसका आता हुआ गिरता था, ठीक है। रसिया रॉकेट 2018 में, चाइना का जो यहाँ पर बेसिकली जो मार्च फाइव बी जो रॉकेट था यहाँ पर 2020 के और 22 के अंदर में, ये इंडोनेशिया, पेरू, INDIA और भी आइवरी कोस्ट कई जगह इसकी जो पोर्ट्स पोर्शन है वो गिरते हुए नजर आए। पार्ट जो है यहाँ पर जो स्पेस एक्स का फॉल्कन 9 है उसके इंडोनेशिया में 2016 में पार्ट गिरते हुए नजर आए।
तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो एटमॉस्फेयर के अंदर में जो भी यहाँ पर केमिकल कॉन्टेमिनेशन देखने को मिल सकता है, रिस्क बढ़ जाता है इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा अनकंट्रोल रॉकेट जो है, तो आने वाले टाइम में टेन परसेंट और ये चीज़ें बढ़ती हुई नजर आ सकती है। मतलब अभी हम लोग इन चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर रहे हैं, आने वाले टाइम में ये चीज़ें और ज़्यादा बढ़ती हुई आप लोगों को नजर आएगी। तो ग्लोबल साउथ जो है उसको और दिक्कत रहती है। जैसे कि मान लीजिए ये पर्टिकुलर पृथ्वी हो गई, ठीक है, तो जो यहाँ पर इक्वेटर हो गया, तो इक्वेटर के जो नीचे वाला पोर्शन आप लोग देखोगे वहाँ पर ये इशू और ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। कोई इंटरनेशनल एग्रीमेंट नहीं है, लाइबिलिटी कन्वेंशन है 1972 का, पर लेकिन वो भी ऐसा नहीं है कि एक तरीके से ढंग से काम करें, ठीक है। तो रिक्वायर है कंट्री को टू पे करे डैमेज, पर नोट प्रिवेंटिव, कोई प्रिवेंटिव मेजर भी होना चाहिए ना। Prevention is better than cure वाली बात सुनी आप लोगों ने कि हाँ चीज़ों को होने से पहले रोक ले, तो उसके ऊपर कोई काम होना चाहिए। तो अवॉइड करें कि ओशन के अंदर में या फिर ह्यूमन एक तरीके से उसकी कैजुअलिटी जो है उसको रोका जा सके, नोटिफाई किया जा सके, रीप्लान किया जा सके, उसके ऊपर फोकस किया जा सके। तो कई सारे ऐसे इश्यूज देखने को मिलते हैं, पर लेकिन इनके बारे में लोग जो हैं वो बात नहीं करते हैं, अक्सर चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं। थोड़ा सा अगर मैं आप लोगों को एक पिक्चर दिखाऊं तो कुछ चीज़ें आप लोग और कनेक्ट कर पाएंगे। जैसे अगर बात करें यहाँ पर ये पर्टिकुलर अगर बात करें जैसे कि यहाँ पर ये पृथ्वी हो गई, सैटेलाइट वर्सेस डेब्री। आज की डेट में ये माना जा रहा है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोगों को उल्टी सीधी होती नजर आएगी, ठीक है। तो यानी कि जैसे कि पृथ्वी है उसके आसपास इतने सारे रॉकेट हैं आज के डेट में, इलोन मस्क की कंपनी दुनिया भर के आज के डेट में जो है अपने सैटेलाइट लॉन्च कर रही है। तो ये माना जाता है कि ये ऐसे ही चलता रहा तो पृथ्वी पर सूरज की रोशनी भी आनी कम हो सकती है, जिस तरीके से यहाँ पर ये सैटेलाइट वगैरह छोड़े जा रहे हैं और फिर उनकी डेबरी बन जाती है। क्योंकि एक सैटेलाइट की जो लाइफ है वो दस से बारह, पंद्रह से बीस साल आप लोगों को देखने को मिलती है। मतलब उसके बाद में फिर वो एक डेबरी के तौर पर, यानी कि एक मलबे के तौर पर या फिर एक कूड़े के तौर पर वो आसमान में घूमता हुआ आप लोगों को नजर आता है। तो इसकी संख्या जो है वो आने वाले टाइम पे यहाँ पर बढ़ती हुई आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से बहुत सारी दिक्कतें स्पेस में आती हुई नजर आएंगी। और नुकसान कैसे, जैसे जो ऑलरेडी सैटेलाइट है उनमें टक्कर मारकर उनको खराब करेंगी, उनको डेबरी बनाएंगी। अगर सत्ताईस सौ सैटेलाइट हैं दो हज़ार सात सौ आज के डेट में, तो छब्बीस हज़ार आज के डेट में ऐसे ऑब्जेक्ट ट्रैक किए जा रहे हैं या और भी ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिल सकता है। इनका वेट आठ हज़ार आठ सौ टन, जो कि डेबरी यानी कि स्पेस में कूड़े के तौर पर आप लोगों को यहाँ पर नजर आते हैं। इक्कीस हज़ार के करीब अनआइडेंटिफाइड डेबरी जो है वो आप लोगों को फ्रेगमेंटेड वे में देखने को मिलेगी। फ्रेगमेंटेशन जो है वो दस सेंटीमीटर के और इससे भी ज़्यादा लार्ज आप लोगों को देखने को मिलता है। और कई सारे ऐसे हैं लगभग नाइन, नाइन लाख के करीब यहाँ पर फ्रेगमेंटेड जो वन से लेकर टेन सेंटीमीटर तक है। मतलब दुनिया भर की चीज़ें हैं भाई साहब आसमान में। सोचो किस किस ने कब कब क्या क्या लॉन्च किया था, और ग्रेविटी है नहीं, घूम रहे हैं आसमान में, कभी ना कभी वो उन्हीं को काटते हुए नजर आएंगे जो रॉकेट वगैरह लॉन्च कर रखे हैं। तो इंसान को जो भी काम करना है उससे पहले उसके बारे में ये सोच लेना चाहिए कि इसके नुकसान क्या हैं। फ़ायदे तो देख लें हम लोगों ने, पॉजिटिव चीज़ें तो देख लेते हैं, पर लेकिन बहुत सारी चीज़ों की नेगेटिव साइड भी होती है, वो भी हम लोग को अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसके बारे में है।
कई बार ना बॉडी बनाने के चक्कर में उल्टी सीधी चीज़ें खाना स्टार्ट कर देते हैं, फिर पता चलता है कि यार ये तो और जगह प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो फिर यहाँ पर समझ में आता है कि अच्छा ये क्या किया जाए इसका। तो हम लोग को सावधानी बरतनी पड़ेगी इन चीज़ों को लेकर, ये बात आप लोग ध्यान रखिए। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, 2011 में UPSC के द्वारा पूछा गया, आगे भी ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से बन सकते हैं। जब कोई भी यहाँ पर सैटेलाइट वगैरह टेलीकम्युनिकेशन के लिए मान लीजिए कोई सैटेलाइट है वो जियो स्टेशनरी जो ऑर्बिट है उसमें यहाँ पर लॉन्च किया जाता है, ठीक है, उसमें उसमें रखा जाता है ले जाकर, तो सैटेलाइट को कहा जाता है एक तरीके से यहाँ पर उस उपग्रह को एक ऐसी कक्षा में तब तक रहता है जब तक कि ये ऑब्जेक्ट जो है वो जियो सिंक्रोनस, इसका जो एक सर्कुलर ऑर्बिट आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर ये ये लाई करता है in the plane of earth equator, ठीक है, और इसकी जो एल्टीट्यूड है यहाँ पर यानी कि जो इसकी ऊंचाई है वो 22,236 किलोमीटर देखने को मिलती है। तो इसमें बेसिक चीज़ें अगर आप लोग समझोगे तो बड़ा ही एक आसान सा क्वेश्चन पूछा गया। अगर ये सारी चीज़ें भी आप लोगों को नहीं पता है, ठीक है, और आप लोग नॉर्मल तरीके से जानते हैं अच्छा कि यहाँ पर आज के डेट में जियो सिंक्रोनस जो है उसकी ऊंचाई कितनी होती है, अगर ये सारी चीज़ें भी छोटी छोटी बातें भी आप लोग जानते हैं तो भी इस क्वेश्चन को पूरे को सोल्व कर लेंगे आप लोग। क्यों? क्योंकि मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी है कि लगभग छत्तीस हज़ार किलोमीटर की डिस्टेंस आप लोगों को यहाँ से देखने को मिलती है। तो ये छोटी सी बात भी अगर आप लोगों के माइंड में क्लियर है ना तो भी क्वेश्चन का आंसर दे दोगे। इसलिए कभी कभी UPSC में आप लोगों को पूरा क्वेश्चन पढ़ने के बाद जरूरत नहीं पड़ती है, कुछ स्टेटमेंट देखकर ही आप लोग क्वेश्चन का आंसर कर पाते हो, ठीक है। अनकंट्रोल री एंट्री के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो बोला जा रहा है कि an uncontrol re entry the rocket जो स्टेज है वो सिंपली जो गिरता है और ग्राउंड स्टेशन जो है यूजुअली अपना कंट्रोल लॉस कर देता है, जिसकी वजह से वो कहीं भी जाकर गिरता है। पाथ जो है वो डिटरमाइन किया जाता है एक शेप ऑफ एंगल ऑफ जो भी यहाँ पर एक तरीके से डिसेंट आप लोगों को देखने को मिलता है, एयर करंट और अदर जो भी कैरेक्टर है, ऑल पीसीस जो है वो बर्न होते हैं एंटायरली। ये आप लोगों को मैंने बताया कि डिब्री होती है वो क्या होती है, सारी चीज़ें एंटायरली बर्न थोड़ी ना होगी, कुछ ऐसे होंगे जो धरती में आके गिरेंगे, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर इसका ए हो गया। तो ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। यहाँ पर सारी चीज़ें जलती नहीं है और कुछ बचा कुचा फिर चीज़ें आकर ज़मीन पर गिरती हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकता है एग्जाम में इससे रिलेटेड, क्योंकि इसके बारे में बात कर रहे हैं लोग कि कैसे इसको कंट्रोल करना है, वो सब बातें की जा रही हैं। तो कल को पता हो थोड़ा सा, या फिर लिखने के लिए कुछ आ जाए, या फिर किसी को समझाने भी लगो आप लोग, यार टॉपिक ऐसे होते हैं कि कोई पूछ बैठे कि भैया बता दो यार इसके बारे में क्या चल रहा है, क्या बवाल चल रहा है जिसके बारे में बातें हो रही है, तो आप लोगों को अगर पता होगा तो आप लोग धड़ल्ले से उसको सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर दोगे, बोलना कि SLV के मेंबर है भाई साहब, पूछो क्या पूछना है, है कि नहीं। <laughs> तो ये था पूरा टॉपिक, कन्फ्यूज आना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अपने ही आप में ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, जो बात की जा रही है किसके बारे में, ड्रिंकिंग वाटर के बारे में, यानी कि जो पानी हम लोग पीते हैं उसके बारे में यहाँ पर की बात की जा रही है। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों से बने तो याद रखिएगा, गवर्नेंस से रिलेटेड यहाँ पर बात कर सकते हैं आप लोग, और ministry of housing urban affair के अंडर आप लोगों को चीज़ें देखने को मिलेगी। बात करते हैं पेयजल सर्वेक्षण के बारे में। तो पेयजल जो सर्वेक्षण है, आप लोगों से इसके बारे में क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आप लोगों को देखने को मिलता है, इसका बेसिक पर्पज यहाँ पर क्या है, क्यों इसको स्टार्ट किया गया है, और इसके चलते क्या क्या इंपैक्ट देखने को मिलेगा और कौन इसको कंडक्ट करा रहा है।
तो सबसे पहले तो यहाँ पर ये एक तरीका ये सर्वे स्टार्ट किया गया ministry of housing urban affair के द्वारा, ताकि यहाँ पर पेयजल सर्वेक्षण जो है, जिसको यहाँ पर PJS बोला गया, यहाँ पर Atal mission for rejuvenation and urban transformation जो यहाँ पर अमृत मिशन है 2.0 के तहत इसको कवर किया जा रहा है। और इसको देखिए अच्छी बात क्या है, जैसे मान लीजिए मैं कोई चीज़ लेके चल रहा हूँ, ठीक है, और मैं ही यहाँ पर एक तरीके से ना मेरी मेरा उदाहरण छोड़ो, जैसे कि पुलिस है, ठीक है, पुलिस किसी एक क्रिमिनल को पकड़ रही है और पुलिस ही उसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही है, तो चांसेस यहाँ पर ये हो जाते हैं कि इसमें कोई घपला क्रिएट किया जा सकता है। अगर कोई सामने वाला इंसान उसको पैसे दे तो उसको अपने हिसाब से चला सकता है, पर लेकिन इन्वेस्टिगेशन करने वाली टीम अलग हो जाए और पकड़ने वाली टीम अलग हो जाए तो उस केसेस को क्लियरेंस मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, क्लियर एक रिजल्ट आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसलिए थर्ड पार्टी यहाँ पर लगाई गई है, IPSOS करके एक प्राइवेट फर्म है जो कि ये सर्वेक्षण कंडक्ट करा रही है ताकि इंटरनल चीज़ें जो हैं वो ढंग से क्लियर हो सके। तो ये याद रखिएगा, इसकी थर्ड पार्टी यहाँ पर ये कंडक्ट करा रही है, ठीक है। जैसे ना टेस्ट सीरीज के लिए एक तरीके से पढ़ा तो मैं रहा हूँ, ठीक है, पर लेकिन पता चला क्वेश्चन भी मैं ही बना रहा हूँ, और मैं बोलूँ कि क्वेश्चन अगर मैं बना रहा हूँ तो मैं ऐसे क्वेश्चन बनाऊँ कि बहुत ही हल्के हल्के से, ताकि सारे आप लोग सोल्व कर सको, कि आप लोगों को ये लगे कि मैं बड़ा अच्छा पढ़ा रहा हूँ। पर लेकिन आप लोगों ने अक्सर देखा होगा क्वेश्चन एक अच्छे लेवल के बनाए जाते हैं, ठीक है, ताकि आप लोग उनको सोल्व ना कर सको, ताकि आप लोगों को लगे कि थोड़ी सी और मेहनत करने की जरूरत है, ठीक है। तो पर्पज़ ये रहता है कि कभी भी सामने वालों को हमेशा अगर ये फील करा देना कि बहुत बढ़िया तैयारी चल रही है और एग्जाम में फिर टफ आए तो दिक्कत है, पर लेकिन उसको दिखाओ थोड़ा सा कि वो कर भी रहा है, यानी कि पढ़ भी पा रहा है अच्छे से, और कुछ क्वेश्चन क्वेश्चन ऐसे भी है कि वो कर भी नहीं पा रहा है। तो इससे क्या रहता है कि इंसान ना हमेशा प्रिपरेशन के जोन में रहता है, फिर वो ढीला नहीं पड़ता है। तो ये चीज़ें आप लोग समझ सकते हैं। तो ये जो सर्वेक्षण है यहाँ पर, ये एक हेल्थी कॉम्पिटिशन प्रोवाइड कराएगा यहाँ पर जो सिटीज़ हैं और जो लोकल बॉडीज़ हैं। कॉम्पिटिशन कभी भी गलत नहीं होता है, कॉम्पिटिशन हमेशा अच्छा होता है। कोई अगर आप लोगों के साथ में कंपटीशन करने पर आ जाए ना, आप लोगों को किसी भी तरीके से पीछे नहीं हटना है। वो एक परसेंट मेहनत कर रहा है, आप लोग पाँच परसेंट करो, वो पाँच पे आएगा आप लोग पच्चीस करो, वो पच्चीस पे आएगा आप लोग पचास करो। मतलब सामने वाले को ना किसी भी हालत में छोड़ना नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर कोई आपके साथ में कंपटीशन में आता है, अपनी एनर्जी को इस तरीके से आप लोगों को एक्यूमुलेट करना है। मतलब ये कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ भिड़ना है सामने वाले के साथ में, यहाँ पर क्वालिटी की बात की जा रही है। सामने वाला अपनी चीज़ों की क्वालिटी बढ़ा रहा है, आप लोग डबल क्वालिटी बढ़ा दो, वो डबल कर रहा है आप लोग ट्रिपल कर दो। तो यही तरीका है, अगर आप लोगों के सामने कोई आकर खड़ा होने की कोशिश कर रहा है तो आप लोगों को उस लेवल पर अपने आप को लेके जाना है, ठीक है। मेहनत करने से कभी डरना नहीं चाहिए यार, मेहनत करने से कभी रुकना ही नहीं है। किसी भी लेवल पर अगर मेहनत करनी पड़ जाए तो करने के लिए उसको तैयार रखो, जो भी आप लोग करना पड़े अपनी चीज़ों के लिए, उसमें आप लोगों को जी जान लगा देनी चाहिए, जिस चीज़ के लिए आप लोग जाने जाते हो, ठीक है। तो सामने वाला कोई भी हो सामने, तो आप लोगों को सही तरीके से अपनी चीज़ों को लेकर चलना चाहिए। तो इसीलिए कंपटीशन कराया जाता है यहाँ पर, ताकि लोकल बॉडी जो है वो एक दूसरे के सामने जो है अच्छे से आए और कंपटीशन करे, तो क्वालिटी बढ़ेगी प्रोडक्ट की।
मार्केट में कोई अच्छे प्रोडक्ट बेचने वाले दो लोग हैं, तीन लोग हैं, चार लोग हैं, तो वहाँ पर सबसे अच्छी क्वालिटी जिसकी होगी, भले ही प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा हो पर लेकिन क्वालिटी अच्छी है तो लोग उसको लेना पसंद करते हैं। ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा। और ज़रूरी भी है क्वालिटी के ऊपर कभी कॉम्प्रोमाइज़ मत करना। क्वालिटी जो है, पता चला बेकार चीज़ लेके आप लोग फालतू में फंस गए, पर लेकिन अच्छी चीज़, क्वालिटी वाली चीज़ आप लोगों ने नहीं कहते कि थोड़े से पैसे लग जाए पर लेकिन कपड़ा अच्छा लो, लंबा चलेगा। ये बातें आप लोगों ने देखी होगी। मोबाइल फ़ोन लेकर आए आप लोग, इसीलिए तो देखते हैं लोग आईफोन क्यों लेते हैं, बस आप फेंक दो, तोड़ दो, पानी में डाल दो, एक तो डेटा चोरी नहीं होगा पहली बात, दूसरा सिक्योरिटी इतनी शानदार है कि गवर्नमेंट भी मांग ले तो उसको ना मिले डायरेक्ट, तो उसको भी तामजाम दंड भेद, साम दाम दंड भेद लगाने पड़ेंगे। तो लोग सिक्योरिटी और क्वालिटी की वजह से यहाँ पर उसके पीछे जाते हैं। तो ये चीज़ें आप लोग समझ सकते हैं। वो अलग बात है कि वो महंगे इतने देते हैं, इसकी कुछ हद नहीं है, पर लेकिन इन रियलिटी ये भी बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि वो अपनी क्वालिटी की वजह से जाने जा रहे हैं यहाँ पर। इसलिए दुनिया में सबसे बड़ी कंपनी है आज की डेट में एप्पल। अगर आप लोग जीडीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से उसको देखोगे तो ये उसकी क्वालिटी और उसकी प्राइवेसी जो सिक्योरिटी है उसकी वजह से। तो अमृत मिशन यहाँ पर एक तरीके से इसी को मॉनिटर करता है कि क्वालिटी को कैसे मेंटेन रखना है। तो वाटर क्वालिटी जो भी है यहाँ पर उसके ऊपर काम करना है। Service water bodies, non revenue water जो है यहाँ पर है, बेसिकली वाटर है या फिर जो भी यहाँ पर है, बेस्ट प्रैक्टिस उसके लिए लेकर आनी है। और एक सेल्फ असेसमेंट भी रहता है, अपने आप को भी चेक करते रहना चाहिए टाइम टू टाइम। तो self assessment of service level और direct observation and citizen feedback, तो सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलती है। लेक्चर में बोलता हूँ फीडबैक दे दिया करो, ठीक है। तो उसका मतलब क्या होता है कि आप लोग बताओ कि आप लोगों को लेक्चर कैसा लग रहा है। हर दिन एक बच्चा कहता है कि सर डेली फीडबैक क्यों मांगते हो, इसका मतलब ये है कि मतलब डेली नया लेक्चर थोड़े ना, डेली वही लेक्चर अपलोड कर रहा हूँ मैं, डेली नया लेक्चर बनाता हूँ, उसमें मेरी एनर्जी का लेवल कैसा है, आप लोगों को जो आर्टिकल पढ़ाया आज वो कैसा है, कुछ आर्टिकल ऐसे हैं आप लोगों की समझ में आए या फिर समझ में नहीं है उसके बारे में। तो फीडबैक तो अलग लेक्चर का अलग होगा ना डेली, मतलब एक लेक्चर बनाने में इतना टाइम लगता है जिसकी कुछ हद नहीं है, ठीक है। अगर आप लोग काउंट करोगे ढंग से सारी पीपीटी वीपीटी बनाने का तो आप लोग इतना टाइम देखोगे, मतलब एक तरीके से नेक्स्ट लेवल पे तैयारी करनी पड़ती है, ठीक है। इनके क्वेश्चन फ्रेम करने में, पीपीटी बनाने में ये सबसे बड़ा टाइम क्या होता है, ताकि आप लोगों को मेहनत ना करनी पड़े। तो ये आप लोगों की जो मेहनत है उसको कम करने की कोशिश की जाती है ताकि सारे सिस्टमेटिक वे में नोट्स आप लोगों को मिल जाएँ। तो इसमें अगर फीडबैक मांग लेता है इंसान तो उसमें कौन सी बड़ी बात हो जाती है यार, ये बताओ मुझे। तो आप लोगों के लिए सारी चीज़ें, सारे जो हिंदी और इंग्लिश में इसको चेंज करना ताकि हिंदी वाले हिंदी पढ़ सके, इंग्लिश वाले इंग्लिश पढ़ सके, सारी चीज़ें आप लोगों को प्रोवाइड कराना, तो ये एक नेक्स्ट लेवल पर जाकर चीज़ें करनी पड़ती है, ठीक है। तो बहुत टाइम लगता है, तो थोड़ा सा उसको अप्रिशिएट किया करो। अप्रिशिएट करने छोटे से बच्चे नहीं होते हैं, उनकी बड़ाई कर देते हो खुश हो जाते हैं, ऐसे ही समझ लो छोटा सा बच्चा हूँ मैं, ठीक है। <laughs> फिर <laughs> क्या क्या बुलवाते हो यार आप लोग भी। <laughs> मतलब कहने का ये है कि काम करे अगर कोई अच्छे से, जैसे मैं आप लोगों को अप्रिशिएट करता हूँ कि बहुत अच्छे से आप लोग पढ़ाई कर रहे हो, आंसर दे रहे हो अच्छे से, तो वही है यार, थोड़ा सा मतलब एक तरीके से मेहनत को बोला करो कि हाँ एक तरीके से उसको फीडबैक दे दिया करो, बस ये रहता है, ठीक है। बाकी तो आप लोग समझदार हो। आगे चलते हैं, पीआईबी के द्वारा कवर किया गया इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पर, ये बात की जा रही है जीईएम के बारे में। हालांकि ये जो जीईएम है ये पहले भी मैं कई बार कवर कर चुका हूँ, पर फिर से न्यूज़ में आ रहा है तो हल्का सा आइडियाज़ के बारे में ले लेते हैं। इसको बोलते हैं गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, मतलब आज के डेट में आप लोग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर जाओगे तो वहाँ पर आप लोगों को प्रिंटर देखने को मिलेंगे, ठीक है। वहाँ पर आप लोगों को दुनिया भर की आप लोगों को अलग अलग चीज़ें, पेन पेंसिल वगैरह, मतलब जो भी चीज़ें आप लोग जिस भी ऑफिस में जाओगे कुछ ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं। कईयों को फ्री में मिलती भी हैं, वो उठा कर ले आते हैं कि यहाँ ऑफिस में जाते हैं और वहाँ से उठा के ले आएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें फ्री में तो आती नहीं है, कहीं ना कहीं से खरीदी जाती होगी। तो गवर्नमेंट जो है यहाँ पर उससे रिलेटेड यहाँ पर GEM है यहाँ पर। तो ministry of commerce and industry के द्वारा रोल आउट किया जाता है GEM। तो ये क्या रहता है, ये कॉमन सर्विस सेंटर है इंडियन पोस्ट, इसी के साथ में न्यू दिल्ली के अंदर में। तो ये एक तरीके से क्या है, ये वन स्टॉप नेशनल पब्लिक जो प्रोक्योरमेंट पोर्टल है, यानी कि गवर्नमेंट को अगर कुछ भी प्रोक्योर करना होता है अपने ऑफिस या दुनिया भर के डिपार्टमेंट है उसमें कुछ भी अगर खरीदना है तो यहाँ से वो खरीदेगी। लॉन्च 2016 में इसको किया गया था ताकि ट्रांसपेरेंसी बनाई जा सके प्रोक्योरमेंट में, वरना वरना पहले दलाली रहती थी कि अच्छा ठीक है मैं बैठा हूँ एक डिस्ट्रिक्ट में तो मैं बोल दूंगा ठीक है सारा सामान वहाँ से खरीद कर लेकर आना, उसको बोल दूंगा कि ठीक है पचास परसेंट मेरा है उसमें, ठीक है, तो वो वाली चीज़ें देखने को मिलती थी। तो अब पेपरलेस, कैशलेस और कॉन्टैक्टलेस बना दिया ताकि इसके अंदर करप्शन ना देखने को मिले। तो ये एक तरीके से एक नया इनोवेटिव आप लोग सोल्यूशन यहाँ पर बोल सकते हो करप्शन को रोकने का। मैनेज किया जाता है GEM special purpose vehicle, hundred percent government own है और डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स के अंदर आता है, ministry of commerce and industry के अंदर में। तो गवर्नमेंट ई मार्केट ये GEM क्या है इसके बारे में कोई भी माइंड में अब कंफ्यूजन नहीं होगा, मुझे ऐसा लग रहा है। अगर होगा तो उसको दूर करके आगे बढ़ना है, ठीक है। बेसिक इन्फॉर्मेशन है, माइंड में कंफ्यूजन नहीं रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर एक हाइड्रोल प्रोजेक्ट के बारे में बात की जा रही है जिसका नाम है इटालिन। तो इटालिन हाइड्रल जो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है इसको आप लोग इटालिन ये जल विद्युतीय परियोजना के नाम से भी आप लोग इसको जान सकते हैं। ये क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि ये न्यूज़ में क्यों है। डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे। ये हाइड्रो प्रोजेक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा कहाँ पर, अरुणाचल प्रदेश के अंदर में। और अरुणाचल प्रदेश INDIA और चाइना की जो बीच में झड़प है उसकी वजह से अभी रिसेंटली न्यूज़ में भी है। तो इटालियन हाइड्रो प्रोजेक्ट जो है यहाँ पर जो भी इन्वायरमेंटलिस्ट हैं वो यहाँ पर बोल रहे हैं कि ये गलत है, इसको थोड़ा सा देखना चाहिए, इसको रिजेक्ट करना चाहिए इस प्रोजेक्ट को, ताकि उस पर्टिकुलर एरिया में दिक्कतें न देखने को मिले। लोकल जो बायोडाइवर्सिटी है उनको दिक्कत रहेगी, लोकल कम्युनिटी जो है इदू जो यहाँ पर मिसमी कम्युनिटी है उसको रिप्लेस करना पड़ेगा। ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर में बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा यहाँ पर। यानी कहने का मतलब यहाँ पर यह कि लोकल लोग जिनके लिए ये प्रोजेक्ट लेकर आया जा रहा है वो लोग जो हैं वो खुद इस प्रोजेक्ट को लेकर खुश नहीं हैं, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। बहुत सारी कमिटीज है, फॉरेस्ट फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी जो कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट जो है उसके हिसाब से काम करती हैं, ministry of forest and climate change के अंदर में आती है, उनके द्वारा भी यहाँ पर इसके बारे में बातें बोली गई है कि ये दिक्कत क्रिएट करेगा। प्रपोज किया गया था ये प्रोजेक्ट 2008 में और यहाँ पर प्रोड्यूस करने की बात की जा रही थी तीन हज़ार सत्तानवे यानी कि three thousand ninety seven megawatt electricity.
बनाया कहाँ पे जा रहा था? दिबांग रिवर है जो कि एक ट्रिब्यूटरी है यहाँ पर ब्रह्मपुत्रा रिवर की, और इसी के साथ में यहाँ पर ये कंस्ट्रक्शन किए जा रहे थे दो डैम, एक तो दिर रिवर के ऊपर और एक है यहाँ पर तेंगोन रिवर, इससे कनेक्टेड देखने को मिलेगा। जो यहाँ पर द्री और यहाँ पर ये तेंगोन है, ये ट्रिब्यूटरी है दिबांग रिवर की, यानी कि पहले हो गया ब्रह्मपुत्रा, ब्रह्मपुत्रा की रिवर है दिबांग, वो ट्रिब्यूटरी है, और ट्रिब्यूटरी दिबांग की ये दोनों आप लोगों को देखने को मिलेंगी। तो कहने का मतलब है कि एक कास्केडिंग एक इंपैक्ट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो जो रिपोर्ट लेकर आई गई उसमें बोला कि कई सारी यहाँ पर बर्ड्स और कई सारे पक्षी पाए जाते हैं जो कि ग्लोबली काफ़ी लार्ज स्केल पर इंडेंजर्ड हैं, यानी कि ऑलरेडी वो खतरे की सीमा में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो कल को चलकर अगर इस तरीके का प्रोजेक्ट यहाँ पर लाया जाता है तो बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें जो हैं वो वहाँ पर देखने को मिल सकती हैं, इसकी वजह से और भी बहुत सारी चीज़ों की जान जा सकती है। तो ये बातें यहाँ पर बोली गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली ये द्र और इसी के साथ में जो दिबांग है ये यहाँ पर, ये इसी के साथ में इसकी जो ये रिवर है जिसका नाम आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर टेंगन, ठीक है। तो टेंगन इसको बेसिकली बोलेंगे। तो ये दोनों रिवर, तीनों रिवर के नाम ब्रह्मपुत्रा की होगी दिबांग और यहाँ पर इसकी होगी टेंगन और द्री, ठीक है। तो ये इस तरीके से समझिएगा, और न्यूज़ में भी है तो क्वेश्चन भी बने तो बोलना मत कि कहाँ से आ गया क्वेश्चन, क्योंकि ये डायरेक्ट आप लोगों को सारी बातें बता दी, कंफ्यूजन आना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। ये न्यूज़ हालांकि मैंने डिस्कस की थी पर बार बार न्यूज़ में आ जाती है, तो थोड़ा सा रिवीजन भी आप लोगों का हो जाएगा, क्योंकि रसिया जो है वो डिलीवर कर रहा है efficient nuclear fuel Kudankulam reactor के लिए। तो जो नाम आप लोगों से पूछे कुंदाकुलम रिएक्टर कहाँ पर है, ये आप लोगों को बताया था मैंने, तमिलनाडु के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो T B S two M nuclear fuel यहाँ पर दिया जा रहा है, जो कि एक उच्च क्वालिटी गुणवत्ता का फ्यूल आप लोगों को देखने को मिलेगा। T B S two M जो यहाँ पर है ये एक मिक्सचर है यूरेनियम और इसी के साथ में यहाँ पर गोडोलिनियम जो ऑक्साइड है और यूरेनियम एनरिचमेंट देखने को मिलता है, पर बिना यहाँ पर बर्नेबल बेसिकली यहाँ पर एब्जॉर्बेबल जो रोड्स हैं बिना उसके आप लोगों को यहाँ पर नजर आता है, जिसको बी ए आर बोलते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि ये बी ए आर जो है वो कंटेन करता है न्यूट्रॉन एब्जॉर्बिंग जो मटेरियल, ठीक है, जो कि यहाँ पर इंसर्ट किया जाता है ट्यूब के अंदर में, प्रेशराइज रिएक्टर के अंदर में चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। सिग्निफिकेंस क्या है यहाँ पर इसका, ये एफिशिएंट है, मोर वाइब्रेंट है, एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छा फ्यूल है यहाँ पर, जो एक तरीके से इंक्रीज करता है यूरेनियम की कैपेसिटी, ठीक है। तो one T B S two M जो है ये कंटेन करता है seven point six percent of more fuel जो कंपेयर टू जो अर्लियर फ्यूल था, यानी कि इसीलिए बोला कि जो पहले वाला फ्यूल था उसकी कैपेसिटी में ये वाला फ्यूल लगभग आठ प्रतिशत ज़्यादा इफेक्टिव है। ये ऑपरेट करेगा लगभग अट्ठारह महीने की फ्यूल साइकिल में। तो यानी कि हमारा जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो सिस्टमेटिक वे में आगे काम करता हुआ नजर आएगा, बिना किसी चीज़ों के ऊपर डिपेंडेंसी के, और कोई दिक्कत भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। तो ये रसिया हमको सपोर्ट प्रोवाइड करा रहा है, तो क्वेश्चन भी बने तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है, इंटरेस्टिंग है। वन लाइनर है यहाँ पर नेशनल लेवल के, जो कि डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं। INDIA जो है उसको थर्ड स्क्वाड्रन जो है एस फोर हंड्रेड जो है एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम कहाँ से मिल रहा है? रसिया से नेक्स्ट ईयर तक। दिल्ली मेट्रो जो है वो लगभग बीस साल अपने कंप्लीट कर चुके हैं। आप जिस सिटी में रहते हैं, जिस एरिया में रहते हैं, वहाँ पर मेट्रो है या फिर है नहीं तो क्या बन रही है या फिर बन चुकी है, तो इसके बारे में जरूर बताना।
यूनियन कैबिनेट के द्वारा क्लियर किया गया एमएसपी। एमएसपी यहाँ पर बेसिकली मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है 2013 जो 2023 सीजन के लिए यहाँ पर इनके द्वारा यहाँ पर ये क्लियर किया जा रहा है, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा फायदा होता है खासकर किसानों को जब बात करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अभी जो कोपरा है उसके लिए भी यहाँ पर ये क्लियर किया गया। आईआईटी खड़गपुर जो है वो यहाँ पर सेटअप कर रहे हैं इंस्टीट्यूट इन मलेशिया, तो ये बड़ी बात है अपने आप में, ये आप लोग याद रखिएगा। इसके आईआईटी लिखकर सर्च कर लेना टेलीग्राम पर, बहुत सारी न्यूज़ आप लोगों को मिल जाएगी इसके बारे में। टेलीग्राम पर जाना, सर्च में जाकर यहाँ पर आप लोग इसमें जाकर बेसिकली आईआईटी लिखना, ठीक है। तो यहाँ पर देखना बहुत सारे आर्टिकल्स जो हैं आईआईटी के बारे में मैंने शेयर कर रखे हैं यहाँ पर, जैसे कि आप लोग ये वाला भी देख सकते हैं, और भी यहाँ पर क्वेश्चन और या फिर इसके अलावा और भी कई सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी आईआईटी के बारे में, ठीक है। तो कई सारी चीज़ें हैं जो कि आप लोगों के फ़ायदेमंद है, जो कि आप लोग कई सारी जो इन्फॉर्मेशन भी देकर जाएगी, तो हल्का सा आइडियाज़ के बारे में भी आप लोग रख सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर इन्फॉर्मेशन थे कहाँ कहाँ से किस किस के साथ में आईआईटी जो है वो मिलकर काम करता है, ठीक है, मतलब किस किस ने बनाया, तो वो सारी चीज़ें भी थी, कुछ क्वेश्चंस भी थे, ठीक है। गवर्नमेंट्स गुड गवर्नेंस डे जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी जी के बर्थडे को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, ये मैंने डिस्कस किया था 25 ऑफ दिसंबर को, ठीक है। यूनियन मिनिस्टर अनुराग जो सिंह ठाकुर है यहाँ पर इनोग्रेट करा स्पोर्ट्स साइंस सेंटर कहाँ पर, ये है उडुपी के अंदर में। उडुपी कहाँ पर है अभी आप लोगों को बताना है, छोटी छोटी बातें तो बता दिया करो कम से कम, है। रसिया और INDIA जो है वो प्लान कर रहे हैं कि US डॉलर को <laughs> ये मुझे अच्छा लगा, और यूरो को जो है उससे ड्रॉप कर दें, यानी कि आपस में जब व्यापार करें ना तो यूएसए का डॉलर यूज़ करें और ना ही यूरो यूज़ करें। डॉलर का सिंबल ये होता है और यूरो का सिंबल ये होता है, कंफ्यूज मत होना पाउंड के साथ में, पाउंड का सिंबल ये होता है, ठीक है। और रुपी का सिंबल ये होता है। रुपी का ये सिंबल किसके द्वारा दिया गया था ये बताइए, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अटल इनका यहाँ पर बात की है अटल इनकम्बेशन सेंटर के बारे में, तो ये एआईसी बोलते हैं। ये basically micro small and medium enterprise को प्रमोट करने के लिए, कमर्शलाइज करने के लिए यहाँ पर फोकस किया जा रहा है। तो ये एक छोटी सी न्यूज़ है। INDIA और बांग्लादेश फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर यहाँ पर ये काम कर रहे हैं, तो ये एक इंपॉर्टेंट हो गया। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा यहाँ पर ये स्ट्रक्चरल रिफॉर्म की बात की जा रही है। भाई यूएन को भी समझा दो यार, उसमें भी रिफॉर्म हो जाएंगे, वो बेचारा यूएन मान ही नहीं रहा है वहाँ पर, ठीक है। हम लोग बोल बार बार बोल रहे हैं भाई साहब कर लो रिफॉर्म, कर लो रिफॉर्म, ठीक है, कर लो भोज, कर लो भोज, कर लो भोज, वो कर ही नहीं। <laughs> ये तो मतलब मुझे अंदर से इरिटेट कर गई ये न्यूज़। तालिबान ने वुमेन के ऊपर अभी डोमेस्टिक और जो फॉरेनर जहाँ पर एनजीओ हैं उनमें काम करने के ऊपर बैन लगा दिया है। कुछ दिनों पहले मैंने डिस्कस किया था आप लोगों से कि उन्होंने यूनिवर्सिटी के अंदर में महिलाओं के पढ़ने के ऊपर भी बैन लगा दिया है। अभी यहाँ पर एक नया बैन ये देखने को मिल रहा है अफगानिस्तान के अंदर में। फीजी, ये यहाँ पर देखिए, पहले ना इन्होंने जब बोला था तालिबान अपने कंट्रोल में ले रहे हैं, तब इन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बातें बोली थी कि हम ऐसा नहीं करेंगे, वैसा करेंगे, फलां ढिमकाना। अभी ये हरकतें देखने को मिल रही हैं। फीजी में एक नई पर्सनैलिटी जिनका नाम है यहाँ पर सित्ताविनी राबुका, ठीक है, राबुका सित्ताविनी, ये नए प्राइम मिनिस्टर चुनकर आए हैं, जिनके द्वारा पुराना जो रूल चला हुआ था सोलह सालों का, जिनका नाम था यहाँ पर बेनी माराना, बेनी मारामा, ठीक है, तो उनका रूल हटा दिया है, तो नए लीडर यहाँ पर ये चुनकर आए हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी में क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आप लोग याद रखिएगा, कंफ्यूज आना नहीं है। तो इनके द्वारा अभी जीत हासिल की गई है।
आर्टिक विंटर यूएसए के अंदर में जो आप लोगों को देखने को मिल रहा है खतरनाक बॉम्ब, साइक्लोन, तूफान, जो भी आप लोग बोलो बर्फीला, बारह लोगों की जान चली गई। और सबसे बड़ी बात यह है कि 200 मिलियन लोग जो हैं बिना बिजली के अपनी ज़िंदगी काट रहे हैं, ठीक है। एक मिलियन में दस लाख होते हैं, ठीक है। अब 200 मिलियन आप लोग समझ लो, दस से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, तो कितना हो गया, समझ में आ रहा है कितना हो गया बताओ, चलो करोड़ में कितना हो गया। अच्छा चलो आप लोग ये बताओ, देखता हूँ कौन बताता है। कैलकुलेशन कर लेना अच्छे से, ये पूरा 20 करोड़ आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है, तो ये याद रखना। चाइना जो है उसने बोल दिया भाई साहब जो भी हमारे यहाँ मरेंगे हम उनको अपना आप देख लेंगे, पब्लिश नहीं करेंगे, ठीक है, कौन कौन यहाँ पर मर रहे हैं। डेटा छुपाने में माहिर चाइना, दुनिया को कोरोना की सौगात देने वाला चाइना, दुनिया को बर्बाद करने वाला चाइना, अभी फिर से यहाँ पर कोविड नाइन्टीन की जो खतरनाक बीमारी फैल रही है और ये लोगों को इसके बारे में बताने के लिए तैयार ही नहीं है। इतना बदतमीज़ देश मैंने आज तक नहीं देखा यार, ठीक है, मतलब किम जोंग उनको बदतमीज़ बोलते हैं, पर ये बदतमीज़ों के भी बदतमीज़ है। आगे चलते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, कौन बनेगा छोटू करोड़पति, और सर्दी जो है बढ़ती जा रही है, ठीक है <laughs> तो थोड़ा सा ध्यान रखना यार, तबीयत तबीयत खराब मत कर बैठना, ठीक है। इंडियन इंडियन नहीं सॉरी इंस्टीट्यूट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग के द्वारा यहाँ पर I N C O V A C ये अप्रूव की गई है बेसिकली अभी कोरोना का बूस्टर डोज के तौर पे। किसके द्वारा यहाँ पर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ INDIA, यहाँ पर basically biological E limited, Bharat Biotech या फिर यहाँ पर बाइकॉन। सही आंसर क्या है आप लोग बताइए। डी एस सी आई कल ही डिस्कस किया था, A I S S I award जो है बेस्ट प्रैक्टिस की गवर्नेंस गवर्नमेंट की सेक्टर में किसको मिला है, रेलवे, you I D I, ISRO या फिर नेस्कॉम। यहाँ पर जो है कौन इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है यहाँ पर जो कि कैप्टन रहेगा, जो अभी आप लोगों को हॉकी का वर्ल्ड कप देखने को मिलेगा दो हज़ार तेईस में। यहाँ पर बात की जा रही है हरमनप्रीत हरमनप्रीत सिंह की, यहाँ पर पी आर पी आर सरजेस, इसी के साथ में अमित रोहिदास, इसी के साथ में यहाँ पर रुपेंद्र पाल सिंह, ठीक है। सही आंसर क्या है, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, पता होना चाहिए। एस फोर हंड्रेड सिस्टम जो है वो कहाँ से लेकर आ रहे हैं, तो पिद्दी सा क्वेश्चन है, आप लोग बताई दोगे, बताओ, रसिया, ठीक है। रिवर जो है यहाँ पर ये आप लोग याद रखिएगा, आज की जो रिवर है ये है बेसिकली कुबांगो, ठीक है। तो कुबांगो रिवर आप लोगों को कहाँ पर देखने को मिलेगी, तो कुबांगो रिवर के बारे में याद रखिएगा, अफ्रीका के अंदर में फोर्थ ये लॉन्गेस्ट रिवर है यहाँ पर अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर में, लगभग सत्रह सौ किलोमीटर लंबी रिवर है और ये एंगोला के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। एग्जैक्ट लोकेशन देखना चाहते हैं तो ये है एंगोला, ठीक है। अगर INDIA के साथ में कंपेयर करना है तो एंगोला आप लोगों को दिखा देता हूँ कहाँ पर है एंगोला, एंगोला टेंगोला मंगोला, तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए इसको लेकर, तो एग्जैक्ट लोकेशन भी मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दी है, ठीक है। सी सेट का क्वेश्चन आप लोगों के सामने, इसको अटेम्प्ट करो, फिर आंसर आप लोगों को दिखाया जाएगा। तब तक आप लोग इनको देखो, और यहाँ पर काफ़ी अच्छे से आंसर दिए गए। फिर से मैं एक बात बोलूँगा, एडिट करने से आप लोग बचो यहाँ पर, क्योंकि कल मैंने देखा, आप लोगों को बोला था मैंने, बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो एडिट नहीं की गई थी तो वो डायरेक्ट अप्रूव हो रही थी, ठीक है। मतलब मुझे बहुत कम चीज़ें ऐसी मिली जो पेंडिंग में पड़ी हुई मिली। जो आप लोग एडिट करते हो ना उसमें मतलब थोड़ा सा तो इम्पैक्ट मुझे देखने को मिला है। जितना सारा मुझे रिव्यू में मुझे अप्रूव करना पड़ता था, अप्रूव कर दिया, फिर से रिव्यू में चला गया, वो अब नहीं गया, काफ़ी कम है जो कि रिव्यू में गए। तो कोशिश करो कि जो कमेंट आप लोगों ने पोस्ट किया, फिर दूसरा कमेंट जो है मान लीजिए आप लोगों ने कर दिया, ठीक है, तो दूसरा कॉपी करके इसको फिर से पोस्ट करके तो फिर उसके आगे लगाओ कि क्या क्या आप लोगों ने अचीव कर लिया। तो नया कमेंट आप लोग उसको एडिट मत करो क्योंकि फिर रिव्यू में जा रहा है वो, ठीक है। बाकी आप लोगों ने फील किया ऐसा कुछ, ये आप लोग बताइएगा, मुझे तो मतलब फील हुई है बात, इसलिए मैंने आप लोगों के साथ में शेयर भी की थी, ठीक है। क्वेश्चन के आंसर देख लेते हैं। पहला जो यहाँ पर इसका आंसर क्या है वो है भारत बायोटेक बूस्टर डोज आ रहा है, अगर मौका मिलेगा तो चूकना मत लगवाने से, ठीक है। आगे यहाँ पर ये किसको मिला था ये अवार्ड, ये UIDAI को मिला था। मैंने डिस्कस भी किया था पूरा का पूरा टॉपिक आप लोगों से, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये रिवीजन होते रहते हैं आप लोग और फिर एक वीकेंड में भी वीडियो आती है, उसको भी आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। अब की बार ये अब की बार मंथली वीडियो आप लोगों को देखने को मिलेगी, उसमें फिर हम लोग कवर कर लेंगे सारी चीज़ें, ठीक है। तो इसको लेकर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। कौन है प्लेयर यहाँ पर, तो यहाँ पर ये हरमनप्रीत सिंह। तो हरमनप्रीत सिंह जो है हॉकी से रिलेटेड यहाँ पर इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है जो याद रखिएगा। हरमनप्रीत सिंह जो है नेम किए गए कैप्टन 18 मेंबर की जो इंडियन हॉकी की टीम है, वर्ल्ड हॉकी जो यहाँ पर होने वाला है उसके लिए। तो हॉकी जो है अनाउंस की गई यहाँ पर ये टीम जो है वर्ल्ड कप जो शेड्यूल है जनवरी के महीने में स्टार्ट होगा, तेरह जनवरी से लेकर ट्वेंटी नाइन्थ ये जनवरी तक चलने वाला है, ठीक है। कहाँ कहाँ पर होगा यहाँ पर, ये आप लोगों को ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर में, इसी के साथ में राउरकेला में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो कि क्वेश्चन आप लोगों से बने तो याद रखिएगा, क्वेश्चन कंफ्यूजन में आप लोगों को यहाँ पर नहीं होना चाहिए कल को क्वेश्चन बने तो। ओपनिंग मैच जो है वो बिरसा मुंडा स्टेडियम में बेसिकली आप लोगों को राउरकेला में देखने को मिलेगा और यहाँ पर स्पेन के खिलाफ हम लोग खेलने वाले हैं। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें मैंने सारी की सारी आप लोगों को बता दी, बड़ी चीज़ें हैं, क्वेश्चन बन सकते हैं डायरेक्ट, ठीक है। और ये आंसर आप लोगों को पता चली गया, कोई डाउट ही नहीं होना चाहिए। मैप बेस्ड क्वेश्चन हम लोगों ने देख लिया, हिंदी और इंग्लिश में भी रहता है। ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर आप लोगों को ये देखने को मिलेगा, यानी कि वन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो कंफ्यूज आना नहीं है। इंग्लिश लिखना बोलना सीखना चाहते हैं अगर आप लोग यहाँ पर एक तरीके से, तो वोकेबलरी काफ़ी इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है। डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं NDA CDS SSC बैंकिंग में एंटोनिम्स सिनोनिम्स के, तो वहाँ पर ही बहुत ज़्यादा फायदा पहुँचाएगा। आंसर राइटिंग कर रहे हैं UPSC के लिए, अच्छी वोकेबलरी रोल प्ले करेगी, ठीक है। तो पांच शब्द तो बेसिकली रहने वाले हैं, और भी बहुत सारे शब्द रहेंगे, पर पांच सेंटेंस कम से कम फॉर्म जरूर करना, अच्छा लगेगा आप लोगों को भी, कॉन्फिडेंस आएगा। पहला शब्द जो है यहाँ पर यह है हैकल। हैकल मतलब सवालों से बात काटना, यानी कि सामने वाले को इंटरप्ट करना। आप लोगों ने मूवी देखी होगी अभी रिसेंटली, जो मूवी नहीं आई थी, हम्म, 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 क्या था मूवी का नाम, अरे उसमें वो हकला के नहीं काम बोलता है बेसिकली, ये पिट गई काफ़ी मूवी, साउथ INDIA का हीरो था लाइगर, ठीक है। तो उससे याद रख लेना कि जैसे कि बोलना स्टार्ट किया, थोड़ा सा इंटरप्ट हुआ तो एक तरीके से बात कट गई बीच में, याद करने के लिए रख लेना। पर लेकिन ये एक तरीके से इंटेंशनली है यहाँ पर कि इंटरप्शन करना, सामने वाले को अपनी बातें रखना, तो इंसल्ट करने वाली बातों भी आता है, ये रूड कमेंट या फिर बिहेवियर की कैटेगरी में आता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये गलत है, इस तरीके से सामने वाले को बातें बोलने दो पहले, फिर आप लोग बोलो, यानी कि you should be a good listener. एक ये भी क्वालिटी होती है अपनी ज़िंदगी में आप लोग ला सकते हैं गुड लिसनर की कैटेगरी, ठीक है।
बैक स्टेप बेसिकली एक तरीका आपातकालीन एक एहतियात बरतना, यानी कि एक तरीके से कोई प्रॉब्लम हो तो उसके लिए पहले से ही तैयार रहना, ठीक है, कि भाई साहब पहली घड़ी में निकल लेना अगर दिक्कत आ गई तो। तो इमरजेंसी प्रिकॉशन आप लोग बोल सकते हैं, लास्ट रिजोर्ट, सेफ गार्ड, एक तरीके से प्रिवेंटिव मेजर्स आप लोग बोल सकते हैं। इंश्योरेंस लेना कई बार इसको बोल सकते हैं आप लोग यहाँ पर कि हाँ उस चीज़ के लिए हम लोग तैयार हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग समझ सकते हैं। माइलेज किसी स्थिति में लाभ उठाना, एक तरीके से एडवांटेज लेना, गेन लेना, प्रॉफिट लेना, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ है एक्चुअली और या फिर पोटेंशियल जो बेनिफिट जो यूज़ किया जाता है, ड्राइव किया जाता है एक सिचुएशन या फिर इवेंट से। जैसे कि कोविड नाइन्टीन चल रहा था, लोगों ने क्या किया, इसमें अपने बड़े बड़े बिजनेस खड़े कर डाले कई सारी लोगों ने, ठीक है, बहुत सारे बर्बाद भी हुए पर कुछ को फायदा हुआ। तो इसको कहते हैं कि समस्या में अपॉर्चुनिटी ढूंढ लेना। तो ये माइलेज लेने वाली बात होगी सिचुएशन की। नेक्स्ट शब्द है यहाँ पर कार्कस, ये एक तरीके से शव या फिर मृत शरीर बोलते हैं, dead body of the animal भी बोलते हैं कि पड़ा हुआ है वहाँ पर, उसको कि कग्गे चील कौवे वगैरह खा रहे हैं उसको, तो वाली बातें आप लोगों ने सुनी होगी। तो एक कार्कस बोला जाता है इसको, ठीक है। हैज मतलब बचाव, बचाव होता है, कई बार देखा है हैज लगा हुआ है यहाँ पर कि उसको क्रॉस करके ना जा सके, पेड़ लगा देते हैं, ठीक है। तो लिमिट करना किसी चीज़ को, कंडीशन लगाना, कुछ एक्सेप्शन कुछ छूट देकर लगी, तो एक तरीके से लिमिटेशन, हिंडर, एक तरीके से हिंड्रेंस भी आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये बात आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। काफ़ी अच्छे आंसर दिए गए थे यहाँ पर, काफ़ी अच्छा लगा मुझे, जिनका इन्होंने अपना नाम IAS लिख रखा है, बहुत ही डिटेल में आंसर दिए गए। पंडित मदन मोहन मालवीय जी के बारे में पूछा था तो काफ़ी डिटेल में इनके द्वारा यहाँ पर आंसर दिए गए। 2014 में इनको भारत रत्न मिला, जो आप लोगों को पता है। और यहाँ पर कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए यहाँ पर, ठीक है। पंडित मदन मोहन मालवीय जी यहाँ पर इनके बारे में फाउंडर थे यहाँ पर अखिल भारतीय हिंदू जो महासभा 1906 में बनाई गई, क्वेश्चन पूछा जा चुका है ऑलरेडी एग्जाम में। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी सर्व किए यहाँ पर वाइस चांसलर 1919 से 1938 तक का। इंडियन नेशनल कांग्रेस के चार बार यहाँ पर ये चेयरमैन, ये चार बार यहाँ पर ये एक तरीके से ये एक प्रेसिडेंट चुने गए। और हिंदुस्तान टाइम्स के ये चेयरमैन भी रहे 1924 से लेकर 1946 तक का। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, देखो यार लेक्चर कैसा लगा ये तो आप लोग चलो जब भी होगा, पर लेकिन रिव्यू जरूर कर ले करो एक बार क्या क्या आप लोगों ने डिस्कस किया है, ताकि पता तो चले आप लोगों ने कितनी सारी चीज़ें आज डिस्कस की हैं। इतनी सारी बातें मैं पढ़ा देता हूँ इस पर्टिकुलर डेढ़ घंटे के लगभग लेक्चर में कि बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी हो जाती हैं। अगर इनको पचा नहीं पाओगे तो फिर सारी चीज़ें भूल जाओगे और ये चीज़ें ऐसे ही चलती रहेंगी। एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट बात वो ये है कि यार देखो ज़िंदगी अपनी है और इम्प्रूव भी आप लोग करनी है। सर्दी मुझे भी लग रही है सुबह को उठने में, दिक्कत मुझे भी हो रही है, गला मेरा भी बेसिकली बैठा रहता है, सुबह को उठने में दिक्कत होती है, रजाई से निकलने में सबको होती है, मैं भी इंसान हूँ, आप लोग भी इंसान हैं, पर मैं इसको अपनी ड्यूटी की तरीके से लेता हूँ, रेस्पॉन्सिबिलिटी की तरीके से लेता हूँ। तो ये काम आप लोग भी कर सकते हैं, अपनी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी समझो कि सर्दी गर्मी आपकी मम्मी पापा को भी लगती है, वो भी काम करते हैं ना, तो वो भी अपना काम कर रहे हैं, उठ रहे हैं, हर एक वो इंसान एक आज के डेट में अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभा रहा है और वही रियलिटी में इंसान भी है। अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी से बचना सीख लिया एक बार आप लोगों ने तो ज़िंदगी भर आप लोग अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारते हुए नजर आओगे, अपॉर्चुनिटी आप लोगों के हाथों से निकलती हुई नजर आएगी। तो ये बात हमेशा ध्यान रखो, आपका करियर है, आप लोगों को बनाना है, आप लोगों को फ़ायदा होगा, ज़िंदगी आप लोगों की सुधरेगी। ये इसका मम्मी पापा को थोड़ा बहुत फ़ायदा होगा, पर इन रियलिटी आपकी ज़िंदगी सुधरेगी, क्योंकि उनकी उम्र तो बहुत कम बची है, आप लोगों की ज़िंदगी आगे सुधरने वाली है सारी। तो उनकी जितनी बची है उनको भी एक खुशी मिल सकेगी, हाँ बच्चा पैदा किया तो उसने एक खुशी दी, कम से कम उनके लिए कर लो, और नहीं तो अपनी ज़िंदगी सुधार लो, ठीक है। और जो वीडियो स्टार्टिंग में देखी थी वो वीडियो बेसिकली कई सारे बच्चे बोलते हैं सर टेलीग्राम पर शेयर कर दिया करो, ठीक है, वीडियो भी डाल दूंगा अगर आप लोगों को लग रहा है शेयर करने लायक है, लोगों तक पहुंचानी है आप लोगों को, तो एक मैसेज के तौर पर वो रहती है ताकि आप लोग देख सको। और जो वीडियो शेयर करी थी मैंने टेलीग्राम पर ऑलरेडी, वो जरूर देखना ताकि आप लोग चीज़ों को समझ पाओ क्या सही है क्या गलत है, ज़िंदगी में अच्छा डिसीजन ले पाओ। You should be एक तरीके से ना अपने आप को गुड डिसीजन मेकर आप लोगों को बनाना चाहिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, समाप्त करता हूँ लेक्चर यहीं पर। कैसा लगा जरूर बताना। बाकी मेरे साथ में आप लोग यहाँ पर और इंस्टाग्राम पर कनेक्ट रह सकते हैं। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।